चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं। बच्चों मैंने फॉरफीचर्स की कुछ एंट्रीज बताई थी आपको लास्ट लेक्चर में, है ना। हमारा बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स चल रहा है, हम लोग बेसिक बेसिक एंट्रीज देख रहे हैं अपना रूल यूज करके। रूल क्या था बेटा अपना, बताओ तो जरा। डेबिट बैलेंस वाले अकाउंट्स अगर इंक्रीज होते हैं तो डेबिट करो, डिक्रीज होते हैं तो क्रेडिट करो। और credit balance account if further increase will be debit balance वाले अकाउंट बढ़ते हैं तो डेबिट। अपोजिट बोलने का काम नहीं है, ऐसे कुछ हमने पढ़ा था, राइट। इसी के भरोसे सारी accounting कर रहे हैं। फोरफीचर की मैंने कल कुछ केसेस ली थी, आज मैं फिर से सारा का सारा फोरफीचर वापस रिवाइज करवाता हूँ। है बेसिक एंट्रीज ही, नया कुछ भी नहीं है, वापस सारी चीजें मैं रिवाइज करवा रहा हूँ। अच्छा, आप पोस्ट डालने वाले थे क्या? ठीक है, आ जाओ आगे बढ़ते हैं बेटा हम लोग। केस एच देखा ना हमने, आई आई जे के, पहले आई देखें, लिखो बेटा, देखो ध्यान देना, ये कंपनी है जो एक शेयर इशू करना चाहती है जिसकी फेस वैल्यू यानी ओनरशिप यानी नॉमिनल वैल्यू यानी रजिस्टर्ड वैल्यू यानी capital, face value, ownership, nominal value, registered value और कैपिटल। प्रमोशन, बदमाश बच्चे है क्या? हाँ, तो जिसकी ओनरशिप कितनी है? टेन रुपी और एक रुपए का प्रीमियम है। बोलो इशू प्राइस कितना हो जाएगा? इलेवन। सब लोग साथ में रहना। इशू प्राइस कितना हो जाएगा? इलेवन। सब लोग साथ में रहना। इंस्टॉलमेंट में अमाउंट बुलवा रही है कंपनी, एप्लीकेशन पे चार रुपए, अलॉटमेंट पे पांच रुपए, कॉल पे दो रुपए, कितना हुआ? इलेवन।
और क्वेश्चन में दिया हुआ है एप्लीकेशन का पैसा रिसीव रिसीव, एप्लीकेशन का पैसा transfer transfer, T means transfer to capital, ये तो याद है ना। एप्लीकेशन का पैसा रिसीव हुआ और मैंने कैपिटल में ट्रांसफर भी कर दिया। आगे बढ़ू क्या? उसके बाद अलॉटमेंट का पैसा मैंने ट्रांसफर किया यानी ड्यू किया। ट्रांसफर को क्या बोलते हैं हम लोग? ड्यू करना, कैपिटल में ट्रांसफर करना। अलॉटमेंट का पैसा रिसीव भी हो गया, कॉल का पैसा मैंने कॉल किया यानी ड्यू किया यानी ट्रांसफर किया, बराबर है, बट रिसीव नहीं हुआ। एंड इसके बाद बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने शेयर्स फॉरफिट कर दिए। फॉरफिट कब किए उसका समय भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं सेंटेंस वापस बोलूं, फॉरफिट कब किया उसका समय भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां फॉरफिट कब किया है? आफ्टर कॉल। कॉल के बाद शेयर्स फॉरफिट कर दिए, ठीक है। अभी देखते हैं, कॉल के बाद शेयर्स फॉरफिट किया है बेटा। मैं एंट्रीज पास कर रहा हूं। सबसे पहली एंट्री बताओ सब लोग, bank account will be debited to share application. अब सब लोग प्लीज साथ में रहना। पहले बताओ पहली एंट्री में किसी बच्चे को कोई डाउट है क्या? Bank to share application, bank to share application easy है। आप तब के तब डाउट पूछो और तब के तब क्लियर करके लो, पेंडिंग मत रखना। Bank to share application easy है ना। पैसा आ गया, बैंक बैलेंस असेट बढ़ गई बढ़ गई तो उसे मैंने डेबिट कर दिया। और किससे आया पैसा? शेयर एप्लीकेशन नाम के पर्सन से पैसा आया, इसीलिए मैंने शेयर एप्लीकेशन को क्रेडिट किया। शेयर एप्लीकेशन बेसिकली ये रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट है। किसी का इसके पहले के अगर एक दो लेक्चर छूटे होंगे, दो तीन लेक्चर छूटे होंगे तो ये समझ में नहीं आएगा, मैं पहले ही बोल रहा हूँ। अगर किसी के इसके पहले के एक दो तीन लेक्चर छूटे हैं, किसी का बेसिक छूटा है तो ये समझ में नहीं आएगा। तो प्लीज कृपया करके accounting सब्जेक्ट को या उसके पढ़ाने वाले टीचर को गाली मत मारना, क्योंकि आपका इसके पहले का लेक्चर छूटा हुआ है। इसीलिए अगर सब्जेक्ट खराब होता, टीचर खराब होता तो यहाँ पे बैठे हुए एक भी बच्चे को समझ में नहीं आता। यहाँ पे बैठे हुए अगर 60-70% जनता को समझ रहा है, 20-30% जनता को नहीं समझ में आ रहा है, तो अपने गिरेबान में झांक के देखो, क्या आप अब्सेंट है क्या कोई लेक्चर? अब्सेंट से मेरा मतलब है क्लास में आकर के मेंटली अब्सेंट है तो वो भी मेरे लिए अब्सेंट ही है। क्लास में आके बैठा मन में कुछ और ही चल रहा था तो वो भी अब्सेंट ही है। अगर किसी बच्चे का ध्यान नहीं है तो वो भी एज गुड एज अब्सेंट है। और बहुत छोटी चीज है यार, आप लोगों के लिए बहुत आसान है। अभी के बच्चे, अगर आप लोगों को बाकी नॉनवेज जोक समझ में आ रहे हैं एक्सेप्ट विपुल सर, विपुल सर के जोक नहीं, नहीं, वो बंदा हाई लेवल का है, नहीं उसके उनके जोक मेरे को भी कभी कभी समझते नहीं, कभी कभी ऐसा होता है। तो अगर आपको बाकी नॉनवेज जोक समझ में आते हैं तो आपका आईक्यू लेवल है बॉस, आपको इस समझ में आएगा, समझ में आएगा, है ना। नहीं मैं विपुल सर के बारे में गलत नहीं बोल रहा हूँ, अब वो है, वो एक्चुअल में हम सबसे ज्यादा स्मार्ट है। विपुल सर एक्चुअल में स्मार्ट है, डेडिकेटेड है, कंसिस्टेंट है हर चीज में, है ना। मैं उन्हीं से काफी चीजें सीखते रहता हूँ यार। वो लेक्चर पूरे बैच के अंदर में कैसे टाइम पे आते हैं। चालू हुआ कि देख, चालू है ना, बंद करना है अभी, ध्यान देना सब लोग। तो पहला वाला एंट्री हो गया है, बैंक बैलेंस कंपनी का बढ़ गया, कंपनी के पास एप्लीकेशन का पैसा आ गया, so bank account will be debited. और ये पैसा शेयर एप्लीकेशन नाम के पर्सन ने दिया, इसलिए मैंने शेयर एप्लीकेशन को क्रेडिट किया। For the time being share application मेरा क्रेडिटर बन गया। मैंने अभी तक शेयर्स दिए नहीं ना, शेयर्स दिए नहीं और पैसा ले लिया, तो मेरा क्या बन गया, क्रेडिटर, इसलिए मैंने शेयर एप्लीकेशन को क्रेडिट किया, बरोबर। उसके बाद एप्लीकेशन का पैसा अब मैं ट्रांसफर कर रहा हूं कैपिटल में। Share application account will be debited to share capital. कोई चीज मैं बार बार रिपीट करूं प्लीज उतने ही शिद्दत से आपने उसको देखना है। मैं पहले बता देता हूं, अकाउंट्स के लेक्चर में आपके अंदर पेशेंस होना बहुत ज्यादा जरूरी है। कोई चीज मैं रिपीट कर रहा हूं दैट मीन्स वो इंपॉर्टेंट है। आप उसको वैसे देखो, ओ वाह अच्छा, जैसे आप पहली बार देख रहे हो, इतना मस्त है एकदम, जैसे आप पहली बार देख रहे हो ऐसे देखना है आपने। समझ में आया क्या? अगर आपने आपका पेशेंस खो दिया, जैसे अभी एक सुबह एक बच्ची का मैसेज आया मुझे कि सर वो बायबैक की एंट्री कैसे होगी, सर अलॉटमेंट मनी रिसीव्ड, अपना application money received pending allotment. मैंने बोला बेटा ये मैंने पढ़ाया ही नहीं, आप इतने इम्पेशेंट नहीं होना है आपने, आप बस जो मैं पढ़ा रहा हूँ उतना ही। बायबैक की मैंने एंट्रीज अभी तक बताई, मैंने application money received allotment pending की एंट्री बताई? नो, मैंने अभी तक ये कुछ बताया ही नहीं। मैंने बोला आप मेरे साथ साथ चलो, बच्चे या तो पीछे रह जाते हैं या तो आगे जाते हैं, साथ में चलो ना यार, बिल्कुल आपने घाई नहीं करना है, मेरे साथ साथ चलना है। एप्लीकेशन का पैसा आया, मैंने एप्लीकेशन का पैसा ट्रांसफर कर दिया। पहली दो एंट्री समझ में आई? ये देखो ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब अलॉटमेंट का पैसा ड्यू कर रहा हूं, बोलो बेटा अलॉटमेंट का पैसा ड्यू कर रहा हूं, शेयर अलॉटमेंट नाम के पर्सन, तो उससे पैसा लेना है, देख मैंने ड्यू कर दिया। कितना पैसा लेना है? 5। शेयर अलॉटमेंट नाम के पर्सन से कितना लेना है? 5, इसलिए मैंने उसको डेबिट किया। यहां तक मेरे ख्याल से सारी एंट्री समझ में आ रही है, बराबर है। और फीचर के समय आपको आपके कंसंट्रेशन लेवल को एम्पलीफाई करना होगा 10 टाइम्स।
उसने पूछा मुझे डेटर क्यों बना दिया? मैंने बोला मैं तेरे नाम से ओनरशिप रेस कर रहा हूं। उसने बोला करो। मैंने बोला ये ले, ओनरशिप रेस करना है कैपिटल को क्रेडिट करना। और प्रीमियम था वन, कुछ बोला नहीं है तो प्रीमियम किसके साथ है? अलॉटमेंट के साथ। तो अलॉटमेंट में कैपिटल कितना है? चार। अलॉटमेंट के टोटल फाइव में वन रुपी का प्रीमियम है। याद आया पिछला लेक्चर? अगर प्रीमियम के बारे में कुछ नहीं बोला है तो प्रीमियम किसके साथ है? अलॉटमेंट के साथ, बरोबर है। तो देखो मैंने उसके नाम से डेबिट किया, मैंने अलॉटमेंट ड्यू किया फाइव रुपीज, यानी तुझसे लेना है पांच, लेकिन तुझे ओनरशिप मिलेगी चार की। उसने बोला ऐसा क्यों? मैंने बोला वन रुपी का प्रीमियम है। ये देखो कंपनी ने प्रीमियम को क्रेडिट कर दिया, कितना? वन। ये इसे कहते हैं अलॉटमेंट का पैसा ड्यू करना। अब मैं अलॉटमेंट का पैसा रिसीव कर रहा हूं, अलॉटमेंट का पैसा रिसीव भी हो गया क्या? Are received. ये आर टी ड्यू क्या है, इसके लिए पिछला लेक्चर देखना होगा। Bank account debit to share allotment को पहले क्या किया? डेबिट। अब क्या कर रहा हूं, कितना डेबिट किया था? पांच, पूरा आ गया। Share allotment money received, share allotment money received. Narration बता दो तो, application money received, application money transfer to capital, allotment money due, allotment money, ठीक है ना। अब उसके बाद कॉल का पैसा मैं कॉल कर लेता हूं। ये देखो कॉल ड्यू कर दूं, कॉल कर दूं, ड्यू कर दूं ना, यस बोला, कॉल का पैसा कॉल भी कर दिया। शेयर कॉल नाम के पर्सन से पैसे लेना है। उसने बोला क्यों? मैंने बोला तेरे नाम से कैपिटल रेस कर रहा हूं। उसने बोला करो, मैंने बोला ये लो। Narration, share call amount due, share call amount due और share call amount transfer to capital और share call amount called, call कर दिया मैंने पैसा। यस और नो, यहां तक समझ में? अब कॉल का पैसा रिसीव हुआ है क्या? ये तो हो गया, कॉल कर दिया, रिसीव हुआ है क्या? कॉल का पैसा रिसीव नहीं हुआ, कॉल का पैसा रिसीव नहीं हुआ। चलिए बेटा हैंडराइटिंग बड़ा किया, ठीक है। कॉल का पैसा रिसीव नहीं हुआ, इसलिए देखो मैंने सिक्स नंबर की एंट्री लिखी नहीं। सर ये हमें कैसे समझेगा? क्वेश्चन में लिखा रहेगा कि कॉल अमाउंट नॉट रिसीव्ड। मान लो हंड्रेड शेयर्स है, ऐसा लिखा रहेगा, उसमें से ट्वेंटी शेयर्स एक पर्सन के पास थे, उसने कॉल का पैसा नहीं दिया, तो ट्वेंटी शेयर्स पे कॉल का पैसा नहीं मिला, बचे एटी पे मिल जाएगा। यहाँ पे मैं एक ही शेयर का एग्जांपल ले रहा हूँ, उस शेयर पे कॉल का पैसा नहीं मिला।
ये क्वेश्चन में लिखा है, बरोबर है। अब सब लोग ध्यान दो अच्छे से। इसीलिए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने क्या किए, शेयर्स फॉरफिट कर दी। इसीलिए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने शेयर्स फॉरफिट कर दी, जब्त कर दी। अब शेयर फॉरफिट करना मतलब ये तीन चीजें करना। शेयर फॉरफिट करने का मतलब होता है उस शेयर के नाम पे, किस शेयर के नाम पे, उस शेयर के नाम पे जो फॉरफिट हो रहा है, जो फॉरफिट हो रहा है उस शेयर के नाम पे जो कुछ आपने कैपिटल रेस किया होगा वो कम करो। हर बार कोई भी केस हो, प्रीमियम, डिस्काउंट, फेस वैल्यू, है ना, कोई भी केस हो, कोई भी जो भी शेयर आप फॉरफिट कर रहे हो उस शेयर के नाम पे आज तक आपने जितने का भी कैपिटल खड़ा किया था वो कम करो, यानी ओनरशिप कम कर दो, यानी ओनरशिप छीन लो उस पर्सन से जिसके शेयर आप फॉरफिट कर रहे हैं, बराबर है। आप सभी लोग जानते हो इशू करते समय कैपिटल बढ़ता है, क्रेडिट करते हैं, फॉरफिट करेंगे कैपिटल कम करना है तो क्या करना है, डेबिट। तो पहला काम खत्म। जब भी कोई कंपनी शेयर फॉरफिट करती है तो फॉरफिटेड शेयर्स के नाम पे आज तक जो जो कैपिटल रेस किया था वो कम करो। कम कर दो, चलो कम करता हूं। अभी लिखना मत आपने, पहले एक बार देख लो। देखो मैं यहां लिख रहा हूं एंट्री फॉर शेयर फॉरफीचर। सबसे पहला काम कैपिटल कम करो, share capital account will be debited, बराबर है ना सर? कम क्यों कर रहे हैं? अरे बाबा आप शेयर जब्त कर लिया तो उसके नाम की ओनरशिप निकाल देंगे ना हम लोग, तभी तो उसी को तो फॉरफिट करना बोलते हैं। तो देखो मैं ओनरशिप कम कर रहा हूं, ये जो शेयर है जो फॉरफिट कर रहे हैं उस शेयर के नाम पे कितने का कैपिटल हमने आज तक ट्रांसफर किया था? Transfer due, transfer four, transfer four, five नहीं बोलना। इस फाइव में कैपिटल कितना है? फोर, प्रीमियम कितना है? वन। मैं किसको कम करने की बात कर रहा हूं? कैपिटल को। कैपिटल फोर, कैपिटल फोर, ये भी ट्रांसफर किया है, कैपिटल टू, ये डब्बा फोर फोर टू टेन। कितना इजी था पक्का? ये समझा सभी को? ये समझा? जो बच्चे लाइव स्ट्रीमिंग देख रहे हैं वापस यार बे देखो अभी मैं समझा रहा हूं, मैंने प्रीमियम की बात की अभी तक, बच्चे आगे भाग गए। प्रीमियम पे क्यों जा रहे हो तुम? मैं तुमको पुणे बुला रहा हूं, अपने को लोनावला जाना है, तुम पहले ही टोल नाके पे और लोनावला में पहुंच गए और फिर वापस पुणे आ रहे हो। कैसे बच्चे? मैं अभी कहां पे हूं बताओ? कैपिटल पे। और ये बच्चे देखो कहां कहां भाग रहे। मैंने प्रीमियम की बात की क्या? सईदा हमूला कादरी, अदिति बोदाले, ओजस्वी, मैंने प्रीमियम की बात की है क्या अभी?
कुछ टीचर अगर फास्ट जाते हैं तो बच्चे कंप्लेंट करते हैं बहुत फास्ट पढ़ा रहा नहीं समझ। अब बच्चे फास्ट जाए तो मैं किसको कंप्लेंट करूं? सानिका गवड़ी, सर ये बहुत हार्ड लग रहा है। फिर से, फिर से यहां तक समझा क्या सानिका, यहां तक समझा क्या? पहले ये बात बताओ, हार्ड है ना बॉस, हार्ड तो लगेगा ही। अभी मेरी बात सुनना, यहां तक समझ में आया क्या सानिका? मैंने हार्ड वाला पार्ट स्टार्ट ही नहीं किया अभी तक। ये यहां तक समझ में आया क्या बताओ पहले। देखो अब सानिका जवाब नहीं दे रही, मैं वेट कर रहा हूं सानिका आपके जवाब के लिए। ये वाला पार्ट समझ में आया क्या सर? हमें कैसे समझेगा फॉरफिट करना है? क्वेश्चन में लिखा रहेगा कि कंपनी ने इतने इतने शेयर्स फॉरफिट किए, ऐसा लिखा रहेगा। सानिका, अरे यहां तक ये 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 वाला पार्ट फॉरफीचर की बात नहीं कर रहा हूं मैं। कौन सी वाली चीज नहीं समझ में आई? इस फोन, इस कंप्यूटर में स्पीकर है क्या सर? एक बार प्लीज ड्यू और रिसीट वाली एंट्री अलग पास करने का लॉजिक बता दोगे? बताता हूं ड्यू और रिसीव की। सानिका, सानिका एक काम कर, तू टाइप कर कौन सी वाली एंट्री नहीं समझी। देख ऐसा बोल, ऐसा बोल, 1 2 3 4 5 6, या फिर सारी नहीं समझी होगी तो ऐसा लिख ऑल। ठीक है, मैं तब तक अदिति ने जो पूछा, ड्यू शेयर अलॉटमेंट का पैसा ड्यू करना है, टेन प्लस वन रुपी का प्रीमियम है, टोटल 11, इसमें एप्लीकेशन है 4, अलॉटमेंट है 5, अलॉटमेंट में प्रीमियम है 1, कैपिटल है 4, ये सब प्रश्न में लिखा रहेगा, और कॉल है 2, टोटल 11। पहले एप्लीकेशन का पैसा रिसीव होगा, एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड, फिर एप्लीकेशन का पैसा मैं ट्रांसफर करूंगा, एप्लीकेशन मनी ट्रांसफर, फिर अलॉटमेंट का पैसा अलग कलर लेता हूं, अलॉटमेंट का पैसा मैं ड्यू करूंगा, अलॉटमेंट मनी ड्यू, ड्यू यानी लेना बाकी। जब भी किसी पार्टी या पर्सन से पैसे लेना बाकी है तो उस पार्टी या पर्सन को डेबिट करो। तानिका सर एक बार ड्यू वाली वही बता रहा हूं।
नहीं नहीं नहीं, कॉल बिल करने का नहीं बोलता मैं किसी को, फोन कॉल नहीं, मैं चलते लेक्चर में फोन कॉल नहीं उठाऊंगा। सर सेकेंड एंट्री, हाँ मैं बताता हूँ, सेकेंड एंट्री से नहीं समझा, यानी पहली वाली एंट्री आपको समझी एप्लीकेशन की, ठीक है। अब मैं ऐसा सोच रहा हूँ कि आप सारे Lectures में प्रेजेंट है, अभी ध्यान देना, ए सारे बच्चे इधर भी ध्यान दो रहे, तुम्हारा रिवीजन हो जाएगा फिर से, तू ध्यान दे, तू एब्सेंट है ना। सानिका से तेरी बात बात हुई थी क्या कुछ? चलो अलॉटमेंट का पैसा ड्यू कर रहा हूं, शेयर अलॉटमेंट, ध्यान दिया, ध्यान देना, accounting की दुनिया में जब भी किसी पार्टी या पर्सन से पैसा लेना बाकी है, ध्यान दे बेटा, तो हम लोग उस पार्टी या पर्सन को अपना डेटर बनाते हैं, मतलब हम लोग उसे डेबिट करते हैं। तो शेयर अलॉटमेंट नाम के पर्सन, तू मेरा डेटर बन गया, तुझसे पैसा लेना बाकी है, डेटर बन गया का मतलब होता है डेटर बढ़ गया, डेटर का डेबिट बैलेंस बढ़ते हैं तो डेबिट करो, इसीलिए मैंने शेयर अलॉटमेंट को डेटर बना दिया, उसको डेबिट किया। उसने पूछा मुझे डेटर क्यों बना रहे, मैंने बोला तेरे नाम पे है ना, डेटर पूछेगा ना, उसे अधिकार है, भैया आपने मुझे डेटर क्यों बनाया, ऐसा क्या दे रहे, मैंने बोला मैं तुझे ओनरशिप दे रहा हूं। तो उसने बोला दो, ओनरशिप देना मतलब कैपिटल इंक्रीज करना, कंपनी ओनरशिप बांट रही है, यस और नो, कंपनी का कैपिटल बढ़ेगा, कैपिटल कितने से बढ़ेगा यहाँ पे, 4 से, ऊपर का कंपनी का फायदा है, कंपनी 10 का शेयर 11 में दे रही है, 1 रुपी प्रीमियम है और वो प्रीमियम अलॉटमेंट के साथ है, तो security premium account will be credited. ये ड्यू की एंट्री है, सानिका ये समझ में आई क्या? ये वाली ड्यू की एंट्री है। अगर बेटा सानिका आपका इसके पहले का एक भी लेक्चर मिस हुआ रहेगा बेसिक का, तो ये समझने में मुश्किल आएगी। ये समझा होगा तो प्लीज हाँ बोलो, ये नहीं समझा होगा तो मैं फिर समझ सकता हूँ कि आपको प्रॉब्लम कहाँ आ रहा है। प्लीज एक बार देखो ये वाली एंट्री। यस सर। फिर अलॉटमेंट का पैसा मैं रिसीव कर रहा हूं, ध्यान से सुनना, ये अलॉटमेंट का पैसा रिसीव करना है तो बैंक बैलेंस बढ़ेगा क्या? जब भी पैसा मिलता है, जैसे एप्लीकेशन का पैसा मिला तो बैंक अकाउंट बढ़ा, अलॉटमेंट का पैसा मिला तो बैंक अकाउंट बढ़ा। कितना मिला अलॉटमेंट का? 5। कितना डेबिट किया था? 5। कितना मिला? 5। जब पैसा लेना बाकी था तो अलॉटमेंट को डेबिट किया, अब पैसा आ गया तो अब उसे एज अ डेटर खत्म करो, डेटर का डेबिट बैलेंस खत्म करना है तो क्रेडिट करो, राइट। ये समझ में आएगा बेटा? ये एकदम 12वीं कक्षा की एंट्रीज है ये सारी, ये एग्जीक्यूटिव की भी नहीं है, 12th स्टैंडर्ड की एंट्री है, माँ कसम झूठ नहीं बोल रहा हूँ। आपने 12th में पढ़ा होगा, वहां पे इससे ज्यादा डिफिकल्ट था, वहां पे सिंगल शेयर नहीं रहता था, फाइव थाउ-, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड शेयर्स है, उसमें से 20 शेयर्स पे इतना इतना पैसा नहीं मिला, 30 शेयर्स पे नहीं मिला, उससे इससे टफ 12th में था। यस और नो? जो काफी सारे बच्चों ने ऑप्शन में छोड़ा था शेयर टॉपिक, नहीं छोड़ा था, कंपलसरी किया ही था, तो अच्छी बात है। ये अलॉटमेंट का पैसा आ गया, उसके बाद मैं क्या कर रहा हूं मैं, देखो ये कॉल का पैसा कॉल करता हूं, ये समझ में आया बेटा थ्री और फोर पक्का? नहीं नहीं नहीं, नहीं मुद्दा वो नहीं है, छोड़ा कि नहीं छोड़ा। अभी इस पे ध्यान दो। शेयर कॉल, सानी का ध्यान दे बेटा, अमाउंट ड्यू, शेयर कॉल नाम के जैसे अलॉटमेंट से पैसा लेना था तो अलॉटमेंट को डेबिट किया, कॉल से पैसा लेना है तो कॉल को डेबिट करो। उसने पूछा क्यों डेटर बना रहे हो, क्यों डेबिट कर रहे हो? हमने बोला कैपिटल ट्रांसफर कर रहे हैं, वैसे ही जैसे ऊपर था, बस अलॉटमेंट की जगह क्या लिखा, कैपिटल। रिसीव कर रहे हो पैसा, जैसे यहां पे रिसीव हुआ था, call money receive, bank to share call, बरोबर है क्या? एप्लीकेशन का पैसा रिसीव कर लेता हूं। शेयर एप्लीकेशन नाम के पर्सन से पैसा आया था, कितना था रे एप्लीकेशन का? फोर फोर। अब एप्लीकेशन का पैसा ही क्यों रिसीव किया, ये सारे पैसे क्यों रिसीव कर रहे हैं? क्योंकि हम लोग सारे अमाउंट कैपिटल में ट्रांसफर कर रहे हैं। एप्लीकेशन का भी ट्रांसफर कर देता हूं। शेयर एप्लीकेशन को ऊपर पहले क्रेडिट किया, अब मैं उसका पैसा ट्रांसफर कर रहा हूं तो उसे डेबिट करूंगा। कहां ट्रांसफर कर रहा हूं? कैपिटल में। कैपिटल में ट्रांसफर करूंगा, कैपिटल बढ़ेगा, कैपिटल बढ़ता है तो उसे क्रेडिट करो। अब बताओ ये एंट्री समझ में आई है क्या? सानिका गौड़ी, तुझे ये एंट्री समझ में आई क्या? ट्वेल्थ में उतने अच्छे से नहीं समझा, ओके छोड़ो, अभी समझा पक्का? पहले एक बार पूछो, आपको कसम है अभी नहीं समझा, अगर ये नहीं आया तो आपके अठारह नंबर पेपर के चले गए। इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूं क्योंकि शेयर कैपिटल के ऊपर क्वेश्चन भरे पड़े रहते। आप कोई भी पेपर उठा के देख लेना, पिछला भी देख लेना। अभी समझा क्या? यस, अदिति, सानिका, ओके। मैं क्या इसको स्क्रॉल करूं? ये पक्का समझ में आया? हाँ, अब हम लोग यहां पे आ जाए। सेम एंट्रीज मैंने वहां पे लिखी थी अभी साइड में, यहां तक समझ में आया। अब ये कॉल का पैसा नहीं मिला, इसलिए देखो मैंने ये वाली एंट्री की जगह ये ऐसा क्रॉस बनाया, बरोबर है। अब कॉल का पैसा नहीं मिला, इसीलिए कंपनी ये जो शेयर है इस शेयर को जब्त करने जा रही है। कंपनी ने शेयर इशू कर दिया था, बरोबर है। एक इंसान ने शेयर के लिए अप्लाई किया, उससे एप्लीकेशन का पैसा आ गया, उससे अलॉटमेंट का पैसा आ गया, कॉल का पैसा आया ही नहीं। लेकिन ये सारा अमाउंट हमने कैपिटल में ट्रांसफर कर दिया था क्या? ये देखो, एप्लीकेशन का पैसा आया, कैपिटल में ट्रांसफर कर दिया, अलॉटमेंट का पैसा ड्यू किया बट रिसीव भी हो गया है ना, और कॉल का पैसा ड्यू किया बट रिसीव नहीं हुआ।
तो जिस इंसान को कंपनी ने शेयर इशू किया था उस इंसान के नाम पे कितने की ओनरशिप ट्रांसफर की थी? ट्रांसफर एप्लीकेशन का, अलॉटमेंट का और कॉल का पैसा। टू कैपिटल चार, टू कैपिटल चार, two capital two, four four two. Total ये जो शेयर कंपनी फॉरफिट करने जा रही है, इस शेयर पे कंपनी को एप्लीकेशन और अलॉटमेंट का पैसा मिल गया था, कॉल का पैसा नहीं मिला। कंपनी ने ओनरशिप तो पूरी दे दी थी, एप्लीकेशन की भी, अलॉटमेंट का भी कैपिटल पोर्शन और कॉल का भी कैपिटल पोर्शन। कंपनी ने ओनरशिप पूरी दे दिया टेन की, बट कंपनी ने ओनरशिप पूरी दे दिया टेन की, बट कॉल का पैसा नहीं मिला, कॉल का पैसा नहीं मिला। इसीलिए कंपनी अब ये शेयर फॉरफिट करने जा रही है। इसीलिए कंपनी अब ये शेयर क्या करने जा रही है? फॉरफिट करने जा रही है। सब लोग प्लीज ध्यान देना बेटा। ये देखो, अब मैं फॉरफीचर की एंट्री लिख रहा हूं। सब लोग अब लाइव स्ट्रीमिंग वाले जितने भी बच्चे हैं सबको यहां तक सारी चीज समझ में आई है, फेस टू फेस वाले बच्चों को भी, राइट। मैं फॉरफीचर की एंट्री पास करूं अभी। देखो मैं यहां पे लिख रहा हूं एंट्री फॉर वापस, अरे आगे मत बढ़ो, सिर्फ यहां पे ध्यान दो। इशिका, मैं तुमको बोलूंगा तब आगे बढ़ना, तब कोई आगे नहीं बढ़ेगा। जब मैं तुमको 25 प्रॉब्लम दूंगा इसके सॉल्व करने के लिए, 40 पेज में सॉल्व करके आना पड़ेगा, तब कोई नहीं आगे बढ़ेगा। देखना, इतू सा एक, एक कदम आगे बढ़ने के लिए उसको आगे बढ़ना नहीं कहते। मैं दूंगा, बहुत सारे प्रॉब्लम्स दूंगा सॉल्व करने के लिए, और सबकी बुक भी चेक करूंगा, तब मैं आज का सीन याद दिलाऊंगा। तब आगे बढ़ो ना आप, तब मैं बोलूंगा कि जाओ बच्चों कूद पड़ो, सॉल्व कर दो सारे प्रॉब्लम, तब सॉल्व करना। समझ में आया क्या? अभी बस ध्यान दो, आ जाओ। अब फॉरफीचर की एंट्री है तो सबसे पहले जो शेयर आप फॉरफिट करने जा रहे हो उस शेयर के नाम पे जितना भी आपने कैपिटल रेस किया है पहले उसे कम करो। क्यों कम करना है? क्योंकि ओनरशिप वापस छीन रहे हैं हम लोग, अब ओनरशिप दे नहीं रहे हैं, फॉरफिट कर रहे हैं तो ओनरशिप यानी कैपिटल कम करना है, बरोबर है। कैपिटल का क्रेडिट बैलेंस कम करना है तो डेबिट करो। दानिका साथ में है क्या? बरोबर है। सो फॉरफीचर में सबसे पहला काम हर बार ध्यान रखना, कैपिटल कम करो। जो शेयर फॉरफिट करने जा रहे हो, मैं बार बार जो वर्ड बोल रहा हूं ध्यान रखना, जो शेयर फॉरफिट करने जा रहे हो वो शेयर का कैपिटल कम करना है। बच्चे गलती करेंगे एग्जाम में, सारे शेयर का कैपिटल कम कर देंगे। देखना, कंपनी ने 1000 शेयर इशू किए, उसमें से 20 शेयर फॉरफिट करने हैं, तो कितने शेयर का कैपिटल कम करोगे? 20। बच्चे 1000 शेयर्स का कैपिटल कम करके आएंगे। देखना क्या बोला मैंने, समझ में आया क्या? 1000 शेयर्स में से 20 शेयर जिस गधे के पास थे उसने पैसा नहीं दिया, तो आप सिर्फ वो 20, वो 20 शेयर ही फॉरफिट करोगे, मतलब वो 20 शेयर्स का ही कैपिटल कम होना चाहिए। बच्चे एग्जाम में क्या करके आएंगे, पूरे 1000 शेयर का कैपिटल कम कर देंगे।
वैसा करना है क्या? नो। इसलिए मैं बार बार वर्ड क्या बोल रहा हूं, जो जो शेयर्स आप फॉरफिट कर रहे हो वो ही शेयर्स का आपने कैपिटल कम करना है। सिंपल है, इतना आसान है, कोई इसमें कॉम्प्लिकेशन है? कुछ था इसके अंदर में? तो कैपिटल में कम कर रहा हूं। बोलो बेटा, कैपिटल कितने से मैंने बढ़ाया था? जो शेयर मैं फॉरफिट कर रहा हूं उस शेयर के नाम पे कैपिटल में एप्लीकेशन का पैसा मैंने ट्रांसफर कर दिया था, एप्लीकेशन का पैसा मैंने ट्रांसफर कर दिया था। दिख रहा है क्या सभी को? एप्लीकेशन का पैसा ट्रांसफर कर दिया था, अलॉटमेंट का पैसा ट्रांसफर कर दिया था। अलॉटमेंट का कैपिटल में कितना गया बताओ? पांच, एक या चार? अलॉटमेंट का कैपिटल में कितना गया? पांच, एक या चार? अलॉटमेंट का कैपिटल में कितना गया? पांच, एक या चार? चार। उसके बाद कॉल का कैपिटल में कितना गया? दो। कॉल का कितना गया कैपिटल में? दो। मैं जब स्टूडेंट था ना तो क्या हुआ था मालूम है क्या? एक लड़की के हाथ से मेरी बुक गिर गई थी क्लास में आते आते, तो मैंने ऐसा गुस्से से देखा था उसकी तरफ, और आजकल के बच्चे बुक गिर गई तो थैंक यू बोलते हैं। आ जाओ तो कैपिटल कम करो क्या? माथा देख के तिलक लगाते हैं। लड़के से बुक गिरी रहती ना तो चार पांच गालियां मारती रहती उसको कोड वर्ड में, नहीं मारा रहता? अरे दिसत नहीं का। चलो तो कैपिटल कम करूं क्या मैं? ये शेयर जो मैं फॉरफिट करने जा रहा हूं, इस शेयर के नाम पे कैपिटल कितना रेस किया था? चार, चार और ये दो। टेन से मैंने कैपिटल रेस किया तो टेन से ही मैं कैपिटल कम करूंगा। पहला काम खत्म। फॉरफिचर में बस तीन ही काम करने हैं, बाकी कहीं दिमाग नहीं लगाना है। फर्स्ट स्टेप ओवर। ये फर्स्ट स्टेप समझ में आई क्या? सब लोग साथ में है? ये फर्स्ट स्टेप क्लियर है? पक्की बात? फर्स्ट स्टेप क्लियर है सभी को? तो जो शेयर हम लोग फॉरफिट करने जा रहे हैं उस शेयर के नाम पे आज तक जितने का कैपिटल हमने रेज किया था उतने से कम कर दिया। आगे दूसरा step, amount received except premium को जब्त करो। सर अमाउंट रिसीव्ड जब्त करो ना, फॉरफिट करो, एक्सेप्ट प्रीमियम क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि प्रीमियम तो मेरा अपना है, जो मेरा अपना है मैं उसे फॉरफिट नहीं कर सकता हूं। तो टोटल अमाउंट रिसीव्ड कितनी यहां पे बताना, टोटल अमाउंट रिसीव्ड कितनी है बेटा बताओ? एप्लीकेशन का पैसा आर, अब आर की तरफ देखो, अब कैपिटल की तरफ नहीं देखना है। रिसीव बोला है तो bank, R, receive, receive, not received, हाँ बोलो रिसीव, रिसीव, चार और एक पांच, नाइन। इस नाइन में, इस नाइन में प्रीमियम है क्या? यस और नो? यस यस। इस नाइन में प्रीमियम है, फोर और फाइव नाइन। इस नाइन में प्रीमियम कितना है? वन।
प्रीमियम में फॉरफिट कर सकता हूं क्या? टोटल अमाउंट रिसीव्ड में अगर प्रीमियम घुसा पड़ा है तो ही माइनस करना, जबरदस्ती हर बार मत माइनस करना। मैंने सेंटेंस बहुत काम का बोला, अगर अमाउंट रिसीव्ड में प्रीमियम इंक्लूडेड है तो ही माइनस करना। क्या बोला मैंने? अभी दो मिनट बाद बच्चे गलती करेंगे यहां पे देखना। अमाउंट रिसीव्ड में अगर प्रीमियम इंक्लूडेड है तो ही माइनस करना, नहीं तो माइनस नहीं करना। बोलो फिर अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम, चलो फॉरफिट कर लो, टू शेयर फॉरफीचर अकाउंट, हो गया, दूसरा काम भी खत्म। इजी था। पहला कैपिटल कम करो, दूसरा अरेप, अरेप अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम, तीसरा और आखिरी काम, जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करो, जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करो। क्या क्या नहीं मिला बताओ? कॉल, कॉल को पहले क्या किया था, अब कॉल को क्या करेंगे? खेल खत्म। Share forfeited for non payment of call money. कुछ था रे इसमें, लिख लो अब। इसमें जितने परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन हो सकते हैं मैं सबकी एंट्री लूंगा, लेकिन हर बार अपने वो तीन सेंटेंस सेम रहेंगे। तो वो तीन सेंटेंस बढ़ा देते तो बड़ा मजा आ जाता। ये देखो, कैपिटल को कम करो by how much amount, by called up face value. Face value ही होता है ना कैपिटल में। दूसरा, अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम को जब्त करो, फॉरफीचर में ट्रांसफर करो। तीसरा, अमाउंट नॉट रिसीव्ड को क्या करो, रिवर्स्ड करो, जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करो। बस ये तीन चीजें हैं, एक दो तीन, बस इतना ही, और कुछ है इसमें? अब कोई भी फॉरफीचर की केस हो, कोई भी कैसी भी, यही तीन स्टेप फॉलो करना है, बहुत इजी है। मैं दस बीस पच्चीस बार आज करके बताता हूँ, ठीक है, तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, लिखो पहले। हम लोग बेसिक एंट्रीज देख रहे हैं बेटा, डेबिट क्रेडिट का रूल यूज कर रहे हैं बस। सर एग्जाम में भी जर्नल के अंदर एंट्री फॉर शेयर फॉरफीचर लिखे स्टार्ट। अरे बाबा ये मैं आप लोगों के लिए लिख रहा हूँ, एग्जाम में आप डायरेक्ट नंबर से लिख लेना ना, ये मत लिखो बस।
सिक्स एंट्री ऐसे क्रॉस नहीं करना है बेटा, ये नहीं करना है ऐसा। मैंने बस आपके लिए बताया कि ये नहीं मिला इसलिए मैंने यहाँ पे एंट्री नहीं लिखी। डायरेक्टली देखो मैंने सिक्स नंबर ये लिखा ना, जगह नहीं छोड़ना है। जगह, एक बच्ची बोली सर यहाँ पे जगह छोड़ना है क्या? नहीं छोड़ना है, पैसे कभी आने वाले नहीं है, तुम क्या राह देख रहे हो क्या उसकी? आएंगे तो मैं लिख दूंगी, तीन घंटे में वो पेपर खत्म होने के पहले पैसे आ गए तो लिख देंगे। ऐसे आने वाला है क्या? जगह नहीं छोड़ना है, देव कृष्णा नहीं छोड़ना है जगह। सम ऐसे याद रख सकते हैं क्या कि शेयर कैपिटल को कम करो by called up face value और रेप को, यस, और जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करो, बिल्कुल याद रख सकते हैं, बिल्कुल याद रख सकते हैं। बट मेरा बोलना एंट्री लर्न क्यों कर रहे हो? लॉजिकल है ना यार, फॉरफिट हो रहा है तो ओनरशिप कम होगी, इशू करते तो ओनरशिप बढ़ती है, फॉरफीचर में कम होती है। फॉरफीचर करना मतलब उससे आज तक जो भी अमाउंट मिला है उसे फॉरफिट करना, और जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करना है। सिंपल है क्या? बोल रहे बंद कर दूं? बंद है ना? लिखा सभी ने? किसी का बाकी है? इसमें किसी को डाउट है? नेक्स्ट केस लिखो, <clears throat> लिखे बच्चा लोग, नेक्स्ट केस लिखो। नेक्स्ट आई के बाद क्या आता है? जे। दिख रहा है सभी को? लिखो फटाफट से। पहले एक बार केस समझ लो। आ जाओ, ये कौन सी केस है? जे। देख बेटा एक बार केस समझ पहले, सब लोग ध्यान दो, फिर लिखने में आसानी हो जाएगी। एक कंपनी है जो मार्केट में एक शेयर इशू करना चाहती है जिसमें फेस वैल्यू यानी ओनरशिप कितनी है? टेन, सिक्योरिटी प्रीमियम कितना है? वन, इशू प्राइस इलेवन। उस कंपनी ने एप्लीकेशन का पैसा रिसीव कर लिया, देन उसके बाद एप्लीकेशन का पैसा ट्रांसफर कर लिया, रिलैक्स, एप्लीकेशन का पैसा ट्रांसफर कर लिया, कर दिया क्या? देन अलॉटमेंट का पैसा कॉल किया यानी ड्यू किया, देन अलॉटमेंट का पैसा रिसीव कर लिया। कहाँ लोनावला से आए तू? एक लोनावला वाला बच्चा आता है ना अपने यहाँ पे, कहाँ है तू? आता है क्या? कल कहाँ था? क्यों?
फालतू बकचोदी मत कर तू। लोकल कहां से डिले होती है? लोकल कभी डिले होती है क्या? साढ़े पांच, छह, साढ़े छह की लोकल रहती है लोनावला से। लेक्चर होने के बाद मिल तू मेरे से एक बार। देखो ध्यान देना बच्चों, अलॉटमेंट का पैसा ट्रांसफर किया, रिसीव किया, और अलॉटमेंट का पैसा यहां पे ऐसा समझो रिसीव हुआ ही नहीं, और कॉल का पैसा कंपनी ने कॉल ही नहीं किया। कॉल का पैसा कंपनी ने, भाई साहब ये तो पहली बार आया ऐसे, कंपनी ने कॉल का पैसा कॉल ही नहीं किया। कंपनी ने क्या किया मालूम है? अलॉटमेंट के बाद तुरंत यहीं पे शेयर फॉरफिट कर दिए। इतने एरोगेंट है देखो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, जैसे ही अलॉटमेंट का पैसा नहीं मिला तुरंत शेयर फॉरफिट कर दिए। मतलब सामने वाले को कॉल का पैसा कॉल भी नहीं किया है, कॉल का पैसा जब कॉल ही नहीं किया तो रिसीव्ड नॉट रिसीव्ड का सवाल ही पैदा नहीं होता, इसलिए मैंने लिखा है नॉट अप्लीकेबल। देखो कॉल का पैसा हमने कॉल ही नहीं किया तो रिसीव्ड नॉट रिसीव्ड का सवाल ही पैदा नहीं होता। कुछ बात समझ में आई क्या? कंपनी ने इमीडिएटली आफ्टर अलॉटमेंट शेयर जब्त कर लिए। मतलब यहां पे कॉल का पैसा कॉल किया, नो। कॉल का पैसा कैपिटल में ट्रांसफर किया, नो। कॉल का पैसा ड्यू किया, नो। इसीलिए अब देखो जरा, पहले एक बार समझना। तो सबसे पहली एंट्री, एप्लीकेशन का पैसा रिसीव कर लो, bank account debit to share application, कोई तकलीफ इसमें? ये तो सेम है, कॉपी पेस्ट। उसके बाद एप्लीकेशन का पैसा ट्रांसफर करो, पहले एप्लीकेशन को क्रेडिट किया था, मैं एप्लीकेशन का पैसा ट्रांसफर कर रहा हूं तो उसे डेबिट कर रहा हूं, और कहां ट्रांसफर कर रहा हूं? कैपिटल में। कैपिटल में मैं पैसा ट्रांसफर कर रहा हूं तो कैपिटल बढ़ जाएगा, कैपिटल बढ़ेगा तो उसे क्या किया? क्रेडिट। एप्लीकेशन का हिसाब खत्म। उसके बाद अलॉटमेंट का पैसा ड्यू करो, share allotment account will be debited to capital, capital में कितना जाएगा? चार। टू प्रीमियम, प्रीमियम में कितना जाएगा? वन। बट अलॉटमेंट का पैसा रिसीव हुआ है क्या? नो, अलॉटमेंट का पैसा रिसीव नहीं हुआ, अलॉटमेंट का पैसा रिसीव नहीं हुआ, share allotment money not received, allotment का पैसा नहीं मिला और कंपनी ने इमीडिएटली शेयर फॉरफिट कर दिए। मतलब कॉल का पैसा कॉल ही नहीं किया, share call amount not yet called, कॉल का पैसा कॉल ही नहीं किया। जब कॉल का पैसा कॉल ही नहीं किया तो मिलने नहीं मिलने का सवाल पैदा होगा क्या? यस और नो? एप्लीकेबल ही नहीं है। जैसे कि नहीं आज सुबह आप आए और मैं सबको बोल रहा हूं बता होमवर्क किया, होमवर्क किया, आप क्या बोल रहे हो सर कौन सा होमवर्क? आपने कल होमवर्क दिया ही नहीं तो होमवर्क किया कि नहीं किया पूछने का सवाल पैदा ही नहीं होता। अगर मैंने होमवर्क दिया होता तो मैं आज पूछता होमवर्क किया कि नहीं किया। अगर मैंने कॉल का पैसा कॉल किया होता तो मैं पूछता पैसा आया कि नहीं आया। जब मैंने कॉल का पैसा कॉल ही नहीं किया तो कॉल का अमाउंट रिसीव्ड नॉट रिसीव्ड का सवाल ही पैदा नहीं होता। कुछ बात समझ में आई क्या? यहां तक कुछ भी नहीं बेटा, मैंने तो और आसान कर दिया है केस को। आज तक क्या होता था, पूरा आखिरी तक कॉल करते थे। इस बार तो क्या हुआ, कॉल का पैसा कॉल किया ही नहीं। जैसे ही अलॉटमेंट का पैसा नहीं मिला, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने तुरंत शेयर फॉरफिट कर दिए। मतलब उनका टॉलरेंस लेवल कितना कम है देखो। ये तो ऐसी बात होगी, आपने किसी लड़की की तरफ बस देखा दो तीन सेकंड, उसने चाटा लगा दिया, टॉलरेट भी नहीं किया कि आप उसको आगे जाके छेड़ोगे, परेशान करोगे, हाँ कौन वेट करेगा इतना, तुरंत लड़की ने चाटा लगा दी। अलॉटमेंट का पैसा जैसे नहीं मिला तुरंत फॉरफिट कर लिए, आगे का पैसा कॉल भी नहीं किया। कुछ बात समझ में आ रही है? चलो, तो यहां पे एप्लीकेशन का पैसा रिसीव ट्रांसफर, अलॉटमेंट का पैसा ट्रांसफर नॉट रिसीव्ड, बाकी कॉल का तो आगे सवाल ही पैदा नहीं होता। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अब तुरंत फॉरफीचर की एंट्री करना है, बाकी नीचे का कुछ आएगा क्या? नो। फॉरफीचर की एंट्री वही, कोई भी केस रहने दो, अपने वो तीन सेंटेंस ही रहेंगे। बोलो सबसे पहला काम क्या है? कैपिटल कम करो। कैपिटल कितने से कम करना है? जितने से खड़ा किया था। कितने से खड़ा किया था? By called up face value. बोलो बेटा कॉल्ड अप फेस वैल्यू कितनी है यहाँ पे बताना? Two capital two capital two capital four, two capital two capital two capital four, और कहीं है क्या two capital two capital? No, बस एट। यहां पे बस एट रुपीज से कैपिटल हमने रेस किया था, तो एट से ही कैपिटल कम करेंगे। कॉल का पैसा तो हमने कैपिटल में ट्रांसफर ही नहीं किया। कॉल का कितना था? टू, टेन में से टू ट्रांसफर ही नहीं किया, बचा कितना? एट। अरे ये बात समझ में आई क्या? यहां पे जो शेयर कंपनी फॉरफिट करने जा रही है उस शेयर के नाम पे कितने का कैपिटल रेस किया है? ये देखो, ये ट्रांसफर टू कैपिटल एप्लीकेशन का, यस, ये ट्रांसफर टू कैपिटल अलॉटमेंट का, यस, बस बाकी ये तो कॉल ही नहीं किया, तो ये कैपिटल में ट्रांसफर भी नहीं किया, तो बस ये चार और ये चार। या फिर यहां देख लो, टू कैपिटल चार, टू कैपिटल चार, और कहीं है क्या टू कैपिटल? नो, बस चार और चार आठ। जो शेयर कंपनी फॉरफिट करने जा रही है वो शेयर के नाम पे कंपनी ने एट का कैपिटल रेस किया था, तो एट रुपी से ही कैपिटल कम किया। फर्स्ट सेंटेंस खत्म, यही था। दूसरा, अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम जब्त कर लो। बोलो बेटा कौन कौन सा अमाउंट मिला? अब रिसीव देखो, एप्लीकेशन मिला, मिला, अलॉटमेंट मिला, नहीं मिला, ये तो मिलने नहीं मिलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो क्या मिला? सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन। यकीन नहीं आता तो देख लो, सिर्फ बैंक अकाउंट डेबिट चार हुआ है, बाकी कहीं पे भी बैंक है ही नहीं। तो क्या मिला? टोटल अमाउंट रिसीव्ड कितना मिला बताओ? फोर। इस फोर में, किस फोर में? इस फोर में प्रीमियम है क्या? नो, क्योंकि एप्लीकेशन वाला फोर है, एप्लीकेशन में प्रीमियम है ही नहीं, मतलब इस फोर में प्रीमियम नहीं है। बच्चा बोलेगा सर ये तो प्रीमियम वाला क्वेश्चन है, मैं तो माइनस करके रहूंगा। मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, जो अमाउंट रिसीव्ड है उसमें अगर प्रीमियम इंक्लूडेड है, घुसा पड़ा है, तो ही माइनस करना, बरोबर है। ये फोर कौन सा है? एप्लीकेशन वाला। एप्लीकेशन के साथ प्रीमियम था नहीं, मतलब उस फोर में प्रीमियम है नहीं, बरोबर। तो यहां पे प्रीमियम नहीं है। बोलो अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम कितना है? फोर। खेल खत्म, सिंपल। तीसरा और आखिरी, जो जो नहीं मिला, जो जो, ये क्यों हो रहा है? क्योंकि इनको प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, इनका चल रहा है कंटिन्यूअस में। ये शायद प्रोजेक्टर में बेस्ट रिजोल्यूशन इज 1024768। करूँ क्या चेंज? बाद में करते हैं। हाँ ध्यान से सुनना, तीसरा और आखिरी काम, जो जो नहीं मिला उसे क्या करो? रिवर्स। बोलो क्या क्या नहीं मिला? अलॉटमेंट नहीं मिला, और गलत जवाब, कॉल तो मैंने कॉल ही नहीं किया, तो मिलने नहीं मिलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। कॉल नहीं मिला ये बोलना गलत है। आपने, मैंने कल आपको होमवर्क ही नहीं दिया था और मैं आज बोल रहा हूं आपको, आपने होमवर्क ही नहीं किया। आप क्या बोलोगे, सर आपने होमवर्क दिया ही कहा, तो जबरदस्ती ऐसा क्यों बोल रहे हो होमवर्क नहीं किया? मैंने कॉल किया ही नहीं, तो कॉल मिला या कॉल नहीं मिला ये सेंटेंस कोई काम के है क्या? कॉल का अमाउंट मैंने कॉल ही नहीं किया था, तो बोलो क्या नहीं मिला? अलॉटमेंट नहीं मिला। अलॉटमेंट मैंने डेबिट किया था कितने से? पांच से। अलॉटमेंट को रिवर्स भी कितने से करूंगा? पांच से। टू शेयर अलॉटमेंट ना, टू शेयर अलॉटमेंट अकाउंट पांच रुपए। अरे यस और नो। उसके बाद प्रीमियम भी नहीं मिला, प्रीमियम को पहले क्या किया था? क्रेडिट। जो जो उस जो जो में प्रीमियम भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, allotment, call, premium, discount. Sentence नहीं बोलना, जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करो। प्रीमियम मिला क्या? नहीं। प्रीमियम को अलग से, कैसे? अलग से मैंने क्रेडिट किया था, दिख रहा है क्या? अलग से। अब मुझे क्या करना होगा? अरे कछु समझ में आया क्या?
जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करो। हो गई फॉरफीचर की एंट्री। इस ब्रह्मांड की कितनी भी कॉम्प्लिकेटेड एंट्री हो, और ये तीन स्टेप आपको कहीं दिखेगी नहीं बॉस। ये तीन स्टेप हमने इजाद किए हैं और उसे हजारों प्रॉब्लम में आज तक अप्लाई किया है। CA inter, CA final, CS executive, CA foundation, 12th, clear. और सीए में इंटर, एक बार सीए में इंटर का भी लिया था मैंने। हर जगह आप लिखे बोले लिख लो, पूरी केस लिखो अब अच्छे से, हर एक चीज लिखो, जे, फिर उसके बाद लिखो के, फिर एल, लिखा बेटा। वही तीन सेंटेंस है, कभी चेंज नहीं होंगे बेटा वो। प्लीज हर कोई फेयर बुक मेंटेन करना, अलग अलग बुक मत रखना। आज बुक भूल गए कल अलग, बुक के अंदर में खाड़े मत होने देना। खाड़े समझते हो? मेस पे तीस में से अगर आप चार पांच दिन गए, नहीं पर चार पांच दिन नहीं गए, पच्चीस दिन गए, तो आप क्या बोलते हो, भैया वो पांच दिन का आगे पोस्टपोन कर दो, तो होता है क्या वैसे? नो। बुक में खाली गड्ढे मत रहने देना। अब्सेंट है तो उस दिन का बुक कंप्लीट करना, पहले तो अब्सेंट ही मत रहना कि अनलेस आपके हाथ पैर टूट गए, आईसीयू में हो, कि सर अब डॉक्टर ने सब सलाइनें लगा करके रखी है, दस बारह शरीर में मैं निकल नहीं पाऊंगा, फ्रैक्चर वैक्चर है, तो ही क्लास अब्सेंट रहना। लास्ट टू लास्ट बैच के अंदर में, इमीडिएटली लास्ट बैच के अंदर में, आप लोग जानते हो उन बच्चों को, कुछ बच्चे छुट्टी थी, दो दिन की कंसिस्टेंट छुट्टी आई थी, लोनावला गए थे। मैंने जाने के पहले बोला था, छुट्टी जब देते हैं ना हम लोग दो तीन दिन क्लास पे, तब क्या है, जो बच्चे आउट ऑफ पुणे से आते हैं उनको पुणे के आसपास की हवा देखने की बहुत इच्छा रहती है। मैं हर बार छुट्टी के समय हर बैच में बोलता हूँ कि जब कभी भी सलग कंटिन्यूसली दो दिन की छुट्टी मिले तो कहीं पे भी इधर उधर जाओ मत, ओवरनाइट स्टे ये वो घूमने के लिए कहीं मत जाओ। लास्ट बैच के अंदर में बच्चे गए, एक्सीडेंट हो गया, दो तीन बच्चे, और दस बारह फीट का जो गड्ढा था उसके अंदर में गिरे, गाड़ी पे वगैरह गिर गए, तो एक के स्पाइनल कॉर्ड में फ्रैक्चर, एक के हाथ पैर में फ्रैक्चर, लड़कियां भी थी साथ में, लड़कियों को कुछ हुआ नहीं, वो पीछे बैठी हुई थी ना, जो गाड़ी चला रहे थे, हीरोगिरी, वो जो खून जो उबाल आता है वो लड़कों के अंदर में ही आता है। तो कहीं पे भी मत जाओ। मेरी बात सुनना, आपके माँ बाप के हाथ में रोने के पछताने के अलावा कुछ नहीं रहेगा। और जब वो लड़के हॉस्पिटल में एडमिट थे तो ग्रुप में सात आठ लोग थे, लेकिन एक या दो ही बच्चे उनके साथ में थे, बाकी सारे बच्चे क्लास पे आ रहे थे। मैंने जो बच्चे क्लास पे आए मैंने उनको भी गालियां मारी, मतलब तुम्हारे जैसा दोस्त भगवान करे किसी को ना मिले। तुम गए थे ना साथ में मरने के लिए, अब लेक्चर छोड़, अटेम्प्ट छोड़, छह महीने का, जा हॉस्पिटल में रुक। पंद्रह बीस दिन हॉस्पिटल में एडमिट था वो, दो बच्चे बहुत सीरियस थे, बरोबर है। इमीडिएटली पिछली बैच, इमीडिएटली पिछली बैच, अभी जो बच्चे ब्रेक में आते हैं ना, जो चाय वगैरह लेके आते हैं, है ना, काफी बार आपने देखा होगा, मैं पूछवा दूंगा उनसे, इमीडिएटली पिछली बैच। तो आपकी भी अभी छुट्टी रहेगी, कहीं पे भी जोश में होश मत खोना।
इधर में क्या होते हैं, रोड चिकने हैं, हल्का सा सुबह फॉग गिरा, रोड चिकने हो जाते हैं, गाड़ी स्लिप हो जाती है, तुमको समझ में भी नहीं आएगा। समझ में आए? रोनाली भंडारी करके एक मेरी पुरानी स्टूडेंट थी, वो जब मैं पहले अग्रवाल क्लास पे था, मैं और विकास, तब वो बच्ची दो तीन दिन की छुट्टी थी ऐसी, रोनाली और उसके साथ में उसका फ्रेंड, बेस्ट फ्रेंड, वो साथ में गए और लोनावला गए थे। और वो पुणे के आसपास जगह वही है लड़के लड़कियों के लिए, वो यामाहा की बाइक थी, लोनावला गए। तो लड़के को ऐसा लगा, रोनाली बोली तो लड़के को, क्योंकि लड़का तो बचा नहीं ना बोलने के लिए, रोनाली बोली कि वो लड़के को ऐसा लगा कि पुलिस के सायरन की आवाज़ आ रही है, तो वो एकदम से उसने गाड़ी ब्रेक मारा तो डिवाइडर पे रॉड निकला हुआ था, रॉड सीधा उसके माथे में घुसा जाके, ऑन द स्पॉट लड़का खत्म हो गया। इसको शरीर में चार पांच फ्रैक्चर आए, लड़का तो गया, माँ बाप का इकलौता लड़का था, और वो बच्ची जो है वो इसी बिल्डिंग में जॉब कर रही है, अभी इसका भी सीएस छूट गया। मतलब एक गलत कदम और आपकी और आपके माँ बाप की पूरी सल्तनत खत्म, खत्म। लड़का इकलौता था, अब बाप को अर्थी पे कंधा देने वाला भी कोई बचा ही नहीं ना। अब एक गलत डिसीजन, वो छोरी के चक्कर में या छोरे के चक्कर में, किसी भी, कोई छोरी भी गलत डिसीजन ले सकती है, छोरा भी, किसी न किसी के चक्कर में कुछ भी आया तो रात को अनाप शनाप टाइम पे निकलो मत, तुमको समझ भी नहीं आएगा। जगह जगह कंस्ट्रक्शन चालू है, कहीं पे भी मत जाओ, आसपास जाओ, है ना, शांति में है, प्यार करते एक दूसरे से, बोलो घर वालों को बोलो, या फिर बोलो सीएस बनने के बाद शादी कर लेंगे। समझ में आया क्या? इधर उधर कुछ भी कहीं पे भी जाओ मत ट्रैवल पे, जो रास्ता तुमको मालूम नहीं उस रास्ते पे मत जाओ, क्योंकि एक ही नहीं, रोड बहुत खराब है, रोड इतने अच्छे नहीं है। मैं जो जितने एग्जाम्पल बता रहा हूँ सब इधर ही है, प्रेस्टीज में ही है, बताना मेरा काम है। बाद में फिर आपके हाथ में कुछ नहीं रहेगा, फिर आपके हाथ में नहीं रहता, फिर बस आप देखते रहोगे हॉस्पिटल के बेड से कि माँ रो रही है, बाप रो रहा है, अब क्या करे, अब कैसे करे, पछताने के अलावा कुछ नहीं रहेगा। बताना मेरा काम है। समझ में आया क्या? तो अभी छुट्टी है, कल छुट्टी रहेगी, परसों आपका सेकेंड हाफ खाली रहेगा मेरे लेक्चर के बाद का, तो कहीं पे भी कोई भी डिसीजन मत लेना, मेरी रिक्वेस्ट है सभी से। बड़ा भाई समझ के सुन लेना मेरी बात अच्छे से, कहीं पे भी जाना मत। बच्चे क्या जोश में होश खो देते और चले जाते, कहीं पे मत जाओ। एक बार अगर कहीं एक्सीडेंट हो गया तो आपके हाथ में कुछ नहीं रहेगा, फिर कुछ भी नहीं, ऑन द स्पॉट खत्म हो यार, ऑन द स्पॉट. वो लड़का जो था ऑन द स्पॉट, मौका ही नहीं मिला। वो विकास सर ने कितनी लड़ाई की थी उसके लिए, वो पोस्टमार्टम कर रहे थे उसका लड़के का, वो माँ बाप बोले कि हमें तो आने दो ये वो, तो वहाँ पे कितनी लड़ाई हुई थी, हो गए छः सात साल, सात एक साल हो गए इस बात को, बहुत लड़ाई हो गई थी हॉस्पिटल में। पुलिस वाले बॉडी भी नहीं दे रहे थे ना, पोस्टमार्टम होए सिवा कैसे देंगे, बोले ड्रिंक करके चला रहे थे, नशा किया, क्या किया हमें क्या मालूम, पोस्टमार्टम जरूरी है। सोचो मतलब वो लाश पड़ी है, माँ रो रही है, इकलौता एक लड़का है, बॉडी भी नहीं मिल रही है, मतलब कितना खराब सीन है वो।
और क्या है बाकी बच्चे फिर वो बस दो तीन दिन नाम याद रहता है उसका, बाद में भूल जाते हैं। हाँ था कोई तो एक लड़का था ऐसा, फिर वो बस एग्जाम्पल में ही रहता है, कितना गलत डिसीजन ले लिया। एग्जीक्यूटिव में था, एग्जीक्यूटिव में था लड़का, मेरे को तो नाम भी याद नहीं है अब उसका, पहले नाम याद था पहले एक दो साल तक, अब लड़के का नाम भी याद नहीं। वो बच्चे का भी नाम इसलिए याद है क्योंकि यहाँ पे दिखते रहती है वो हर हफ्ते में दो चार बार, मैं बात ही नहीं कर पाता। पर मैं बोला यार क्या कहीं ना कहीं तू मना कर देती थी नहीं जाना है करके कहीं पे भी, क्यों जाना है रात को बारह एक बजे लोनावला, कोई क्या पे रोड क्या यूएस के जैसे रोड है क्या, कि दुबई के जैसे रोड है कि रोड अच्छे है, फैसिलिटी सब है यहाँ पे, इधर के रोड कोई अच्छे थोड़ी है अपने इधर के। कोई एक भी मना कर देता था तो उस दिन का हादसा टल जाता था। लोग बोलते मौत आनी थी आकर रहेगी, अरे ऐसा नहीं रहता, चेंज होता है टाइमिंग। हमारे महाराज भी बोलते हैं हमको कि बोले तुम्हारे डिसीजन ही रहते जो तुम्हारा फ्यूचर डिसाइड करते। बोले ये लिखा गया सभी ने, लिखो फटाफट से लिखो, जो लाइव स्ट्रीमिंग वाला बच्चा है लिखा बेटा, <clears throat> डन। एक बच्चे ने बोला सर सिक्योरिटी प्रीमियम कैसे आया वो वाला बता दो। देख बेटा बता रहा हूं मुन्ना, प्लीज ध्यान देना। ये प्रीमियम को पहले हमने क्रेडिट किया। मेरा तीसरा सेंटेंस क्या था, जो जो अमाउंट नहीं मिली उसे क्या करो, रिवर्स करो। सब लोग सुनना, जो जो अमाउंट नहीं मिली उसे क्या करना है, रिवर्स। तो यहां पे अलॉटमेंट नहीं मिला, अलॉटमेंट को पहले डेबिट किया था फाइव से, अलॉटमेंट को मैंने क्रेडिट कर दिया फाइव से। अलॉटमेंट के साथ साथ प्रीमियम भी नहीं मिला, प्रीमियम को अलग से मैंने क्रेडिट किया था तो अलग से मैंने प्रीमियम को डेबिट कर दिया, खत्म, सिंपल। हिमांशी पल, ये समझ में आया क्या? बाकी बच्चे यस यस डन। प्रीमियम नहीं मिला इसीलिए मैंने प्रीमियम को रिवर्स किया। मेरा सेंटेंस तो बड़ा क्लियर है ना, जो भी नहीं मिला उसे क्या करो, रिवर्स। अलॉटमेंट नहीं नहीं मिला इसे रिवर्स किया, प्रीमियम नहीं मिला इसे, सर कैपिटल को भी रिवर्स करो ना। अरे कैपिटल तो कर ही दिया ना बॉस, कैपिटल तो पूरा ही रिवर्स कर दिया। यस और नो? यस, वेरी गुड। ये लिखा सभी ने? लिखो केस के, के एक कंपनी है, लिखो बेटा फटाफट से, लिखो जल्दी जल्दी से। एक कंपनी है, एक share face value ten, security premium चार, भाई साहब टोटल कितना हो गया फोर्टीन, एप्लीकेशन चार, ये छह और ये कितना आएगा चार। थोड़ा सा प्रीमियम एप्लीकेशन के साथ है और थोड़ा सा प्रीमियम बचा कुचा, बोलो अलॉटमेंट के साथ, बरोबर है ना। थोड़ा सा प्रीमियम किसके साथ है? एप्लीकेशन के साथ। थोड़ा सा प्रीमियम किसके साथ है? अलॉटमेंट। सारा ही वापस करके बता दूं क्या इसमें? मैं खिचड़ी नहीं करते अब, है ना। ये लो, ये थी केस। देखो अब यहां पे क्या हुआ, एप्लीकेशन का पैसा रिसीव हो गया, एप्लीकेशन का पैसा मैंने ट्रांसफर टू कैपिटल भी कर दिया, अलॉटमेंट का पैसा transfer to capital but receive नहीं हुआ, कॉल का पैसा भी मैंने कॉल कर दिया बट ये भी रिसीव नहीं हुआ। एक बच्ची ने बोला सर इफ कॉल किया होता पिछले वाले में, बेटा मैं सारी केसेस लूंगा, if call, if not called, if allotment, if no allotment, सारी केसेस ले रहा हूं, बस लिखते जाओ। वो केस समझ में आई ना जो मैंने लिखी थी, अगर वो केस समझ में आ गई तो उसके इफ बट वाली जो तुम्हारे मन में साइड में आ रही है वो सारी केसेस आ जाएगी। अभी सेंटेंस वही तीन है। एक बच्ची ने बोला सर पिछले वाले केस में जे में कॉल मनी का कोई इफेक्ट नहीं आएगा। नो, कॉल मनी कॉल ही नहीं किया, नहीं किया तो नहीं किया का रिवर्स नहीं किया, समझ में आया ना। कॉल मैंने कॉल ही नहीं किया तो उसकी एंट्री नहीं आएगी, और जो मैंने एंट्री नहीं की तो उसकी रिवर्स एंट्री भी नहीं। सिंपल, ठीक है, डन। चलो अब करो बेटा इसकी एंट्रीज करो, जो बेसिक एंट्री वो कर लो, फिर मैं फॉरफीचर की करता हूं। आप बेसिक एंट्री करो। सारे बच्चे जो लाइव स्ट्रीमिंग देख रहे हैं, जो रिकॉर्डेड देख रहे हैं, सभी ने मेरे साथ साथ कर चलना है बेटा। CAFM, CS executive new syllabus, basics of accounts देख रहे हैं, जितनी भी एंट्रीज ट्रांजैक्शंस आपके सब्जेक्ट में आ सकते हैं, बेसिक बेसिक एकदम मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, है ना। बस आपको ये समझा रहा हूं कि अपना रूल ही है शाश्वत, जो हर जगह पे एप्लीकेबल है। क्लियर? एंट्री समझ में आ रही है? सर ये आप इतनी सारी चीजें लिख रहे हो, हमें क्या याद रखना है क्या? नहीं ना, क्वेश्चन में आपको ट्रांजैक्शन दिए रहेंगे, वो ट्रांजैक्शन से एंट्री पास करना है, बरोबर है क्या? ये जो भी मैंने ब्लू पेन से लिखा है सारा पार्ट क्वेश्चन में दिया रहेगा, G I V E N given. Clear? Accounting से डर लगता है तो प्लीज मेरे साथ साथ सारी चीजें करो। जो एंट्री समझ में नहीं आ रही है प्लीज बार बार पूछो, सौगंध है आपको, मैं बार बार बोल रहा हूं।
इस बार मुझे मार्केटिंग करके नहीं, आपका रिजल्ट ला करके दिखाना है कि क्लास के सारे बच्चों को भी एग्जम्पशन आ सकता है। अगर वो हो गया तो यार मेरा एक सपना है मतलब जीवन का कि हंड्रेड परसेंट बच्चों को एग्जम्पशन आ गया अकाउंट्स में, तो वो एक चीज अगर हो जाए तो मजा आ जाएगा यार। आपका भी फायदा है और मेरा भी फायदा है उसमें, और आ सकता है आराम से, बहुत ईजी काम है, क्योंकि हम लोग हर एक चीज कर रहे हैं, बार बार करेंगे, चार चार बार करेंगे। आपके जीवन में दो बार बेसिक आने वाला है, एक बार अकाउंट का और एक बार एफएम का। एफएम का बेसिक अकाउंट से इजी है, बस एफएम में कैलकुलेटर का यूज ज्यादा है। समझ में आया क्या? उसमें कैलकुलेटर का यूज ज्यादा है, वो कैलकुलेटर की स्टेप्स सारी लिख करके दूंगा। दो बार बेसिक आएगा, एक बार अकाउंट और एक बार एफएम। अगर आपका अकाउंट का बेसिक छूट गया तो आपको accounting सब्जेक्ट टफ लगेगा, अगर आपका एफएम का बेसिक छूट गया तो आपको एफएम टफ लगेगा, दोनों बेसिक छूट गए तो पूरा सीएफएम टफ लगेगा, बरोबर है क्या? और दोनों बेसिक हो गए तो आपको इजी लगेगा पूरा। लिखा? हाँ चलो, आपकी एंट्रीज लिख ली ना, मैं ब्लैक कलर के पेन से आंसर लिख रहा हूं। क्वेश्चन में लिखा था after call shares were forfeited. हाँ मैं एंट्रीज पास कर रहा हूं, ब्लैक कलर के पेन से मैं आंसर लिख रहा हूं, ठीक है, सब लोग ध्यान दें। सबसे पहली वाली एंट्री कौन से लिखूं बोलो सब लोग? Bank to share application, very good, common sense. Application का पैसा आ गया तो लिख दो क्या? पैसा आ गया, बैंक बैलेंस बढ़ गया, बैंक बैलेंस असेट, असेट का डेबिट बैलेंस बढ़ता है तो डेबिट करो। कितना है बेटा? टू शेयर एप्लीकेशन, ये रिसीव वाली एंट्री है, यहां पे प्रीमियम मत लिखना। अब मैं एप्लीकेशन का पैसा ट्रांसफर कर रहा हूं, अब मैं, अब मैं एप्लीकेशन का पैसा ट्रांसफर कर रहा हूं। बोलो कहां कहां करूं? कैपिटल में करूंगा, कैपिटल में कितना जाएगा? थ्री, और प्रीमियम में भी ट्रांसफर करूंगा, कितना जाएगा? टू। समझ में आई क्या ये entry? Share application money transfer to share capital and securities premium. Application का हिसाब पूरा खत्म। सब लोग साथ में, एप्लीकेशन का हिसाब खत्म हुआ, ऑल सेट, सिंपल है। इस बार प्रीमियम एप्लीकेशन के साथ है। सर अलॉटमेंट के समय तो पहले प्रीमियम का लिखते हो, बाद में रिसीव करते हो। अरे बाबा यहां पे पहले रिसीव हुआ, बाद में हमने ट्रांसफर किया, बाकी सारे केस में पहले ट्रांसफर होता है। ट्रांसफर कहां? जहां जहां करना था। कहां कहां करना था? कैपिटल और प्रीमियम। अगर एप्लीकेशन में प्रीमियम नहीं होता तो दूसरी वाली एंट्री में ट्रांसफर कहां होता? सिर्फ कैपिटल में। ये बात समझ में आई सभी को? चलो आगे।
तीसरी एंट्री ये हो गया, सॉरी पहले ये रिसीव हो गया और बाद में ये ट्रांसफर का भी हो गया। उसके बाद अब ये ट्रांसफर की एंट्री, यानी कॉल ट्रांसफर टू कैपिटल मतलब अलॉटमेंट का पैसा कॉल करो, मतलब अलॉटमेंट का पैसा ड्यू करो, मतलब अलॉटमेंट का पैसा ट्रांसफर करो। जहां जहां करना है, कहां कहां करना है, कैपिटल और प्रीमियम करो। ए शेयर अलॉटमेंट नाम के पर्सन तुझसे पैसा लेना है, इसलिए शेयर अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट कितना लेना है, छः सिक्स। उसने बोला क्यों लेना है, मैंने बोला ओनरशिप दे रहा हूँ। उसने बोला दे, मैंने बोला ये ले ओनरशिप, टू शेयर कैपिटल कितना, थ्री, और ऊपर का क्या है, सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट कितना है बेटा, share allotment amount due including premium. किसी को कोई तकलीफ है इसमें? चलो आगे। अब अलॉटमेंट का पैसा रिसीव हुआ क्या? एक क्वेश्चन बता, अलॉटमेंट का पैसा रिसीव हुआ? क्वेश्चन में लिखा था नो, रिसीव नहीं हुआ। तो बताओ फोर्थ वाली यहाँ पे कोई एंट्री आएगी क्या? अलॉटमेंट का पैसा रिसीव होगा क्या? नो। एग्जाम में ऐसा मत बनाना है क्रॉस का साइन, वरना वो पूरे इसमें क्रॉस का साइन बना देगा इसे। ये बस आपके लिए कि अलॉटमेंट का पैसा रिसीव नहीं हुआ इसलिए वहां पे मैंने एंट्री नहीं किया। फाइनल आंसर कैसे लिखना है, जब हम लोग एक्चुअल में पास्ट एग्जाम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तब फाइनल आंसर का फॉर्मेट बताऊंगा। फॉर्मेट ऐसे ही है, दो तीन परसेंट का ही चेंज रहता है। जैसे सर दो तीन परसेंट में क्या था, ये क्रॉस नहीं बनाना है, यस और नो। ये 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 ऐसे कुछ गोले वोले नहीं लगाने हैं कहीं पे भी, डायरेक्ट एंट्रीज लिखनी है, है ना। उसके बाद कॉल का पैसा कॉल कर दूं क्या, शेयर कॉल अकाउंट, कॉल का पैसा कॉल किया यानी कॉल का पैसा ट्रांसफर किया कैपिटल में, कितना है बेटा, four, to share capital account four, share call amount due या फिर शेयर कॉल अमाउंट ट्रांसफर, बरोबर। एक बच्चे ने बोला सर थर्ड एंट्री वापस बता दो। बेटा थर्ड एंट्री में कुछ नहीं, अलॉटमेंट का पैसा ड्यू किया, अलॉटमेंट नाम के पर्सन से पैसा लेना था इसलिए मैंने उसको डेटर बना दिया, डेटर बना दिया तो डेबिट कर दिया, बरोबर। उसने बोला कि क्यों पैसा लेना है, मैंने बोला आपके नाम से ओनरशिप रेस कर रहे, टू शेयर कैपिटल थ्री और टू सिक्योरिटी प्रीमियम थ्री, कैपिटल का क्रेडिट बैलेंस, कैपिटल में अमाउंट ट्रांसफर किया इसलिए मैंने कैपिटल को क्रेडिट किया, प्रीमियम का भी क्रेडिट बैलेंस, यहाँ पे प्रीमियम में भी अमाउंट ट्रांसफर किया इसलिए प्रीमियम को क्रेडिट किया। सर आपको क्या समझा यहाँ ट्रांसफर करना है, क्वेश्चन से, क्वेश्चन में बोला था अलॉटमेंट में प्रीमियम तीन है, कैपिटल तीन है, बरोबर है। ऑल सेट सोनी डन। उसके बाद आगे और बढ़ते हैं, मुन्ना प्लीज ध्यान देना आप सब लोग। हाँ अब कॉल का भी पैसा आ गया, कॉल का पैसा, सॉरी कॉल का अमाउंट कॉल कर दिया, कॉल का पैसा नहीं मिला। अब मैं एंट्री करूँ क्या फॉरफीचर की?
ये पेपर में ऐसा लिखना नहीं, मैं आपके लिए बस लिख करके दे रहा हूं। एंट्री फॉर शेयर फोरफीचर, कुछ भी केस रहने दो, वही अपने तीन सेंटेंस। पहला कैपिटल को कम करो, बोलो तो सब लोग कौन से तीन सेंटेंस है यहाँ पे, सबको याद है क्या रे? पहला वाला कैपिटल को कम करो, दूसरा अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम जब्त करो, तीसरा जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करो, बराबर है। तो चलो कम करते हैं, कैपिटल को कम कर रहा हूं, शेयर कैपिटल को कम करो, कितने से? जितने से रेस किया था। कितने से रेस किया था? By called up face value. Called up face value कितनी है बताओ? देखो देख बेटा, to capital to capital to capital three, या फिर यहां से देख लो, transfer to capital, transfer to capital, transfer to, क्या बात है, पूरा का पूरा पैसा कैपिटल में ट्रांसफर किया, पूरा यानी पूरा फेस वैल्यू यानी दस। यकीन नहीं आता तो काउंट कर लो, थ्री और ये थ्री सिक्स और ये ये भी ट्रांसफर टू कैपिटल है, to capital to capital to capital, यानी दस से कैपिटल खड़ा किया। अब फॉरफिट कर रहे हैं तो दस से ही कम करो, लिख दो क्या? पहला वाला काम खत्म। ये समझ में आई क्या बात सभी को? दूसरा काम क्या था? अरे अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम जब्त करो, बराबर है ना? अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम को फॉरफिट करो। बोलो बेटा टोटल अमाउंट रिसीव्ड कितना है? अलॉटमेंट, अरे रे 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 नहीं मिला, कॉल भी नहीं मिला, यानी क्या मिला? सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन। यकीन नहीं आता चेक कर लो, सिर्फ यही है बैंक डेबिट फोर, बाकी और कुछ भी मिला है क्या? बैंक सिर्फ फोर ही डेबिट है, सिर्फ एप्लीकेशन मिला है और उसके अलावा कुछ भी नहीं मिला है, और उसके अलावा कुछ भी नहीं मिला है। बेस्ट रिजोल्यूशन, रिजोल्यूशन चेंज करो क्या इसका? मैं कहां से चेंज करते रहे रिजोल्यूशन? एस्पेक्ट में। चलो तो पहला वाला काम कम कर, कर दिया मैंने, कैपिटल को कम कर दिया। दूसरा अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम, उसको फॉरफिट करेंगे। अमाउंट रिसीव्ड में सिर्फ एप्लीकेशन का है, तो बोलो यहां पे लिखू क्या? टोटल अमाउंट रिसीव्ड कितना है? फोर। इस फोर में, किस फोर में? इस फोर में प्रीमियम है क्या? वेरी गुड है। इस फोर में प्रीमियम कितना है? वन। वन ही है ना, चार मत बोलना। इस फोर में कितना प्रीमियम है? Minus premium included in above four. तो अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम कितना है?
बाकी तो कुछ मिला ही नहीं ना, सिर्फ एप्लीकेशन का पैसा मिला और वो है 4, उस 4 में 1 था प्रीमियम, इसलिए अरेप कितना आया 3। तो फॉरबिट कर लो, एक लाइन की स्पेस देके 2 शेयर फोरफीचर अकाउंट 3। दूसरा काम भी खत्म। तीसरा और आखिरी काम, जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करो। बोलो क्या क्या नहीं मिला, अभी देख लेते हैं। अलॉटमेंट नहीं मिला, कॉल नहीं मिला, कॉल कर दिया बट नहीं मिला ना। अलॉटमेंट, अलॉटमेंट, अलॉटमेंट को पहले डेबिट किया था, अब अलॉटमेंट को क्रेडिट करता हूं। अलॉटमेंट नहीं मिला मतलब उसके साथ वाला प्रीमियम भी नहीं मिला। अलॉटमेंट नहीं मिला मतलब उसके साथ वाला प्रीमियम भी नहीं मिला। अलॉटमेंट नहीं मिला मतलब उसके साथ वाला प्रीमियम भी नहीं मिला। उसके साथ वाले प्रीमियम को पहले मैंने क्रेडिट किया था, अब क्या करूंगा, डेबिट करूंगा। प्लीज ध्यान देना, एड़े गबाड़े का काम नहीं है, बहुत ध्यान देना पड़ता। कॉल को पहले डेबिट किया था, अब क्या करूंगा, खेल खत्म। चेक कर लो, कुछ था क्या रे? अभी जो बच्चा पैदा हुआ ना हॉस्पिटल में वो भी करेगा अगर उसने स्टेप्स फॉलो किया तो। हाँ, अगर किसी ने खुद के मन की स्टेप्स बना के खुद की रामायण चला रहा है तो वो नहीं हो पाएगा। समझ में आया? और लॉजिकल है, हर चीज के पीछे की वजह बताए। देखो कौन सी तीन स्टेप है, मैं यहां पे लिख के देता हूं। पहला काम, कैपिटल को कम करो, कितने से? By called up face value. दूसरा काम, अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम जब्त करो। तीसरा काम, जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करो। तीसरा काम, जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करो। कुछ था इसमें? लिखो बेटा, आप एंट्रीज लिख लो सारी। बिल्कुल सही रितु, कल्पेश, बहुत जोरदार, बढ़िया। तीन काम तीन स्टेप समझ में आया पक्का? कसम से ये अगर समझ में आ रहा है बॉस तो आप सही जा रहे हो। पचास टक्का तक पहुंचे क्या आप लोग? बहुत बढ़िया। मतलब चिराग सर अगर हमें एक्स्ट्रा टाइम नहीं देते ना तो सोचो डेढ़ महीने बाद आता। सीरियसली बोल रहा हूँ, डेढ़ महीने बाद पढ़ते हम लोग इसको, एक एक महीने बाद। मतलब चिराग का जितना हम लोग शुक्रिया अदा करें उतना कम है। हम लोग बहुत देंगे चिराग को, थैंक यू, थैंक यू देंगे, थैंक यू आने के बाद तो बोलेंगे और कभी ऐसी कोई छुट्टी रहे तो हमको प्लीज दे।
अरे इसमें एग्जम्पशन पक्का है बॉस। थ्योरी सब्जेक्ट सिर्फ दिखने के लिए अच्छे रहते हैं, मार्क्स स्कोर करने के लिए नहीं। Theory is like a girlfriend, बार बार रिपीट करो, रिवाइज करो, वरना कब छोड़ के भाग जाएगी कोई कह नहीं सकते। But practical is like boyfriend, एक बार भी आपने कर लिया तो दस साल तक याद रहता है। समझ में आया ना? किसी लड़की ने एक लड़के को बस एक बार स्माइल भी दे दी तो वो लड़का बेचारा लाइक प्रैक्टिकल दस साल तक के भूलता नहीं उसको, राह देखते रहता है अब आएगी अब आएगी। But theory is like a girlfriend, keep revising, keep revising, keep revising, keep revising, बार बार रिवाइज करो, बार बार रिवाइज करो, टच में रहो उसके, नहीं तो आप भूल जाओगे थ्योरी को। रिवाइज करना पड़ता है ना बार बार। यस और no, don't take it personally. ये प्रैक्टिकल लंबे समय तक याद रहता है अगर समझ में आए तो। आपने भी देखा होगा, आपको कभी प्रैक्टिस करनी पड़ी क्या nine divide by three, one plus two is equal to three? But वही बचपन में जो आपने थ्योरी पढ़ी होगी वो थ्योरी आपको नहीं याद है, बट बचपन का पढ़ा हुआ प्रैक्टिकल याद है। प्रैक्टिकल का बेस्ट एग्जाम्पल, साइकिल आप भले ही दो साल से नहीं चलाए होंगे, बट आप साइकिल चलाना भूले क्या? प्रैक्टिकल है, आपने एक्चुअल में चलाई थी। जो चीजें आप एक्चुअल में करते हो वो आप कभी भी नहीं भूलते, बट जो सिर्फ किताबों में पढ़ा है, है ना, वो भूल जाता है इंसान। तो प्रैक्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट लाइफ में। चलो देखा क्या, मैं इसको स्क्रॉल करूं क्या? Can anyone please share the time table of Yes Academy? Swarali, what is this man? सुबह मेरा लेक्चर रहता है, उसके बाद में मैं सारा बता दूंगा आगे क्या क्या रहने वाला है। ब्रेक दे रहा हूं, बस एक केस और। नहीं नहीं ब्रेक देता हूं ना आपको, ब्रेक के लिए टाइम है ना अभी, अभी तो ग्यारह पंद्रह ही हुआ है, पांच सात मिनट में देता हूँ। विपुल सर आने वाले हैं, तुम्हें को मालूम है ना मेरा शनि भारी है, कोई ना कोई आता ही है, तो विपुल सर आएंगे कि सर बच्चों को ब्रेक दो, तब अपन दे देंगे उनकी रिस्पेक्ट रखने के लिए। हाँ नहीं आए तो वैसे मैं दे दूंगा। एल क्या ये एल, हाँ तो एल केस हम लोग कर रहे हैं। लिखा बेटे सभी ने, ये समझ में आया क्या सभी को? घर पे रिवाइज करना, यहां पे लग रहा है समझ में आया, लेकिन दो दिन बाद आप इसे भूल जाओगे। मैं पहले बता रहा हूं, रिवाइज कर लेना एक बार, बस एक ही बार, ठीक है, ध्यान देना अभी। हाँ लिखो, कंपनी ऊपर वाले केस में चेंज करूं क्या? पूरा लिखो अलग से लिखो। कंपनी एक शेयर इशू करना चाहती है जिसकी फेस वैल्यू कितनी है टेन, उसमें प्रीमियम कितना है दो, बोलो इशू प्राइस कितनी है ट्वेल्व।
एप्लीकेशन पाँच रुपये, प्रीमियम दो, कैपिटल तीन, अलॉटमेंट छः रुपये और call one rupee, total twelve. Application का पैसा received, received, transfer transfer, allotment का पैसा कॉल किया बट रिसीव हुआ नहीं, कॉल का पैसा हमने कॉल किया यस, रिसीव हुआ नहीं। डायरेक्ट एंट्री फॉर फॉरफीचर करो, मुझे स्टार्टिंग के एंट्री से कोई लेन देन नहीं है। बस इतना ही क्वेश्चन में आपके सामने दिया हुआ है। मुझे डायरेक्ट चाहिए एंट्री फॉर शेयर फॉरफीचर। चार नंबर के लिए एग्जाम में आती है छोटी छोटी केसेस क्वेश्चन नंबर वन के अंदर में। क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी मार्क्स का है, वो कंपलसरी है। और बच्चे कितने? एटी। अब सिक्सटीन सिक्सटीन मार्क्स के छह क्वेश्चन होते हैं, उसमें से आपको कितने सॉल्व करना है? पांच। सिक्सटीन फाइव जा एटी। क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी ट्वेंटी, एटी ट्वेंटी हंड्रेड करो। डायरेक्ट एंट्री फॉर फॉरफीचर चाहिए, ट्राई करो तो। पहले वाली एंट्री लिखने की जरूरत नहीं है। अब एग्जाम में अगर आपको एंट्री फॉर फॉरफीचर पूछा तो पहले वाली धतिंग सब कुछ भी नहीं लिखना है, वो bank to application, application to capital कुछ भी नहीं लिखना। अगर आपको एग्जाम में पूछा है एंट्री फॉर फॉरफीचर तो फॉरफीचर की ही एंट्री लिखना। वेरी गुड, एक बच्चे का हो गया, करो फटाफट से। कोई तीन सेंटेंस, तीन नरे। ट्रांसफर मतलब कॉल कर दिया, हो गया बेटा तेरा भी, वेरी गुड, हो गया, वेरी गुड। तीन चार पांच छह सात, करो फटाफट से, ट्राई करो। नहीं समझ में आ रहा है मुझे पूछो, घबराना नहीं। आठ नौ, नहीं समझ में आया मुझे पूछो। दस, ये क्वेश्चन नंबर वन जो है ना कंपलसरी, उसमें छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं चार नंबर के, उसमें कंफर्म आने वाला है एक क्वेश्चन फॉरफीचर का। Ishika done, okay very good. Tushar done, Shubha Mahesh Khandelwal done, Kiran Mahima Parul very good, Himanshi very good very good. हो गया किया, डन डन डन। मेरे ख्याल से अब मैंने करना चाहिए, काफी टाइम दिया, और टाइम चाहिए आधे मिनट का, हो गया सभी का?
पीछे उधर बेटा किया पक्का आपने? इधर किया नहीं किया? हो गया? चलो देखो जरा स्क्रीन पे ध्यान देना। फॉरफीचर की एंट्री बोली तो बस वही तीन सेंटेंस। सबसे पहला काम कैपिटल को कम करो। जी हाँ बेटा, लाइव स्ट्रीमिंग वाले बच्चे प्लीज ध्यान देना, मैं देख रहा हूँ। यस जायना, लोकेश, देव, कृष्णा, मैं कर रहा हूँ, प्लीज ध्यान देना। पहला वाला काम कैपिटल को कम करो। कितने से? जितने से रेस किया था। कितने से रेस किया? By called up face value. Called up face value कौन सी है? जो मैंने कैपिटल में ट्रांसफर किया। देखो तो क्या क्या ट्रांसफर किया था कैपिटल में। एप्लीकेशन का पैसा ट्रांसफर, ट्रांसफर, ट्रांसफर। एप्लीकेशन में कितना कैपिटल है? टोटल कितना हो गया? टेन, बरोबर ना? सो टेन से कैपिटल कम करो। सो पहला काम खत्म हो गया, कैपिटल को कम करो जितने से रेस किया था। दूसरा काम अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम जब्त करो। टू शेयर फॉरफीचर अकाउंट, पैसा जब्त कर रहा हूं, मेरा फायदा हो जाएगा, फायदे का क्रेडिट बैलेंस, इसलिए मैंने फॉरफीचर को क्रेडिट किया। Amount received except premium, total amount received कितना है बताओ? टोटल अमाउंट रिसीव्ड, अलॉटमेंट नहीं मिला, कॉल भी नहीं मिला, क्या मिला? सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन। कितना? फाइव। इस फाइव में, किस फाइव में? इस फाइव में प्रीमियम इंक्लूडेड है क्या? कितना? दो, टू रुपीज। तो रेप कितना आया? Amount received except premium three. खेल खत्म। तीसरा और आखिरी, जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करो। बोलो क्या क्या नहीं मिला? अलॉटमेंट और ये कॉल, ये देखो नहीं मिला ना, अलॉटमेंट का पैसा नहीं मिला, कॉल का, कॉल का भी पैसा नहीं मिला। तो to share allotment, to share call. पहले हमने डेबिट किया होगा इन दोनों को, छह और एक, छह और एक। कुछ था क्या रे इसमें? अमाउंट नॉट रिसीव्ड, पेपर में सबने लिखना amount not received one two three dot dot dot, direct entry लिखना है। अमाउंट नॉट रिसीव्ड, उसे हमने क्या कर दिया? रिवर्स। और ये क्या था? अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम को जब्त कर लिया। कुछ था? कुछ बच्चे बोलेंगे सर इसमें प्रीमियम रिवर्स नहीं होगा क्या? पिछले वाले केस में आपने यहाँ पे लिखा था सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट। अरे बाबा, जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करते। यहां पे प्रीमियम नहीं मिला क्या? मिला है तो रिवर्स क्यों करना है? मैंने क्या बोला? जो जो तीन स्टेप फॉलो करना, बच्चा और प्रीमियम लिखेगा यहाँ पे। प्रीमियम अगर नहीं मिला तो ही रिवर्स होगा, समझ में आया? और प्रीमियम ही नहीं, जो भी नहीं मिला वो सब रिवर्स होगा। अब उस जो भी के अंदर में प्रीमियम है तो उसको भी रिवर्स करो, उस जो भी में अलॉटमेंट है उसको रिवर्स करो, उस जो भी में अगर कॉल है तो उसको भी रिवर्स कर दो। समझ में आया क्या? पक्की बात, डन। यहां तक समझ में आया? लिखो एक और केस एम, ये लिख लिया सभी ने? ऑनलाइन वाले बच्चे सारे समझ में आया बेटा? लाइव स्ट्रीमिंग।
All set. M M लिखो, है ना, ध्यान से सुनना। दे रहो। कंपनी मार्केट में एक शेयर इशू करना चाहती है जिसकी फेस वैल्यू कितनी है? टेन। सिक्योरिटीज प्रीमियम उसमें कितना है? थ्री। सिक्योरिटी प्रीमियम है ही नहीं ऐसा समझो। लिख लिया क्या आपने? अच्छा ठीक है, लिख लो फिर, लिख लो। सिक्योरिटी प्रीमियम कितना है? थ्री। इशू प्राइस कितना है? थर्टीन। और ये शेयर में एप्लीकेशन कितना था? छः। अलॉटमेंट कितना था? चार। और कॉल कितना था? आपको समझाने के लिए तीन, समझाने के लिए क्या तीन ही आएगा, तेरह। एप्लीकेशन का अमाउंट रिसीव्ड, ट्रांसफर भी कर दिया। अलॉटमेंट का अमाउंट ट्रांसफर कर दिया बट नॉट रिसीव्ड, बरोबर है। कॉल का अमाउंट कॉल कर दिया, नॉट रिसीव्ड, बरोबर है। कुछ बात समझ में आ रही क्या? और यहाँ पे प्रीमियम किसके साथ है? अलॉटमेंट के साथ है प्रीमियम। और यहाँ पे कैपिटल कितना है? वन। चलो ठीक है। मुझे अब ना तो ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है, ध्यान से सुन। फॉरफीचर तक सेम है, मैं फॉरफीचर के एक कदम आगे जाने वाला हूं अब इस क्वेश्चन में। अप टू फॉरफीचर सेम है, मुझे फॉरफीचर की एंट्री पहले पास करके बताओ इसकी, ठीक है। पहले फॉरफीचर की एंट्री पास करो। इन्होंने कॉल का अमाउंट कॉल कर दिया, कॉल के बाद शेयर फॉरफिट किया, अलॉटमेंट का पैसा नहीं मिला, कॉल का भी नहीं मिला, और कॉल के बाद शेयर फॉरफिट किया, कॉल के बाद शेयर फॉरफिट कर दिया। इस बार हम लोग फॉरफीचर के एक स्टेप आगे जाएंगे। शेयर जब्त तो कर ली कंपनी ने, जब्त करने के बाद क्या आरती उतारेगी कंपनी उस शेयर्स की? नो, कंपनी उन फॉरफिटेड शेयर्स को वापस बेच देती है, री इशू। फॉरफिट करके क्या उसको सजा के रखना है क्या कहीं पे? नो, कंपनी री इशू कर देती है। री, R E I double S U E, re issue. हो गया फॉरफीचर का एंट्री, वेरी गुड, हो गया बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, हो गया, हो गया, डन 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 डन। इधर लाइव स्ट्रीमिंग।
थैंक यू इशिका, ऐसी क्या हेल्प कर दी इशिका ने जो थैंक यू बोल रहा है। हम्म, ये आपस में खेल रहे इधर कुछ तो। हाँ चलो एंट्री कर रहा हूँ। सबसे पहला काम शेयर कैपिटल को कम करो, कैपिटल को कम कर दिया। दूसरा अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम जब्त करो, बरोबर है क्या? अमाउंट रिसीव्ड एक्सेप्ट प्रीमियम जब्त कर लिया। तीसरा और आखिरी काम, जो जो नहीं मिला उसे रिवर्स करो, बरोबर है। सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट ये भी नहीं मिला है ना, तो इसको भी मैंने रिवर्स किया, बरोबर है। और कॉल भी नहीं मिला, इसको भी मैंने रिवर्स कर दिया। हो गया सभी का? चेक कर लो बेटा, ऐसी किया आपने एंट्री। अब देखो मैंने मन के मन में तीन स्टेप चलने दी और डायरेक्ट रफ से एंट्री लिख दी। सिंपल है, यहां तक समझ में आया? मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछूं कि आपने अभी एंट्री पास किया ना फॉरफीचर की, मुझे बताओ तो यहाँ पे कंपनी ने कितना पैसा मारा है दूसरे का, फॉरफिट किया है? बोलो ना। टोटल अमाउंट रिसीव्ड कितना था? बोलो बोलो, टोटल अमाउंट रिसीव्ड कितना है? छह। इस छह में प्रीमियम है क्या? नहीं, ये छह एप्लीकेशन का है ना, इस छह में कहां से प्रीमियम आया? कौन बोला? हाँ, ऐसे मत करो यार, मैं पचास बार बताने के बाद में फिर मेरा दिल टूट जाता है, मालूम है क्या? अटैक आ जाए मेरे को, ऐसे नहीं करना। इस छह में प्रीमियम है क्या? नो। ये कौन सा है? ये एप्लीकेशन का अमाउंट, और इस एप्लीकेशन के अमाउंट में प्रीमियम है। देखो तुम मुझे डाउट सौ बार पूछो, लेकिन सौ बार डाउट पूछने के बाद फिर मैं तुमसे एक्सपेक्ट करूंगा कि तुम सही जवाब दो। एंड एक्सपेक्टेशन ऑलवेज हर्ट, ऐसा मैंने सुना है, यहां पे मत होने दो। सौ बार मैं तुमको बताऊंगा, बट फिर उसके बाद तुम्हारे गलत नहीं होना चाहिए। सौ बार बताने के बाद में भी तुम गलती कर रहे हो तो फिर मैं मूर्ख हूं या तो तुम मूर्ख हो। तुम सौ बार पूछो बट उसके बाद गलती मत होने दो, ठीक है। सेम चीज वापस गलती रिपीट करे फिर वो काहेगा इंसान। ध्यान से सुनना। तो यहां पे कंपनी ने कितना पैसा जब्त किया रे दूसरे का? सिक्स। ये दिख रहा है क्या? सिक्स, यही है ना वो सिक्स। अभी ध्यान से सुनना सब लोग। अब कंपनी ने, ये देखो बेटा ध्यान देना, ये शेयर होल्डर था पहले का जिसका शेयर कंपनी ने जब्त किया, ये शेयर जब्त कर लिया, इसकी ओनरशिप छीन ली और कितना पैसा जब्त किया? सिक्स। सेम शेयर अब कंपनी रीइश्यू कर रही है इसको। कंपनी ने जो शेयर जब्त किया कंपनी उसे संभाल के रखेगी क्या अपने पास? हो सकता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने डिसाइड किया कि फॉरफिटेड शेयर हम रीइश्यू करना चाहते हैं। Company wanted to reissue the forfeited share. अब कंपनी रीइश्यू करने जा रही है। देखो Company wants to reissue the forfeited shares as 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 fully paid. Company कैसे रीइश्यू कर रही है? अभी लिखो मत कुछ भी। कंपनी कैसे रीइश्यू कर रही है? एज फुल्ली पेड। कैसे? ऐसे जैसे उसमें पूरी ओनरशिप है। कैसे? कैसे? ऐसे जैसे उसमें पूरी ओनरशिप है। Company wants to reissue the forfeited shares as fully paid. Company ने इसका शेयर जब्त कर लिया और अब इसे रीइश्यू कर रही है, और रीइश्यू करते समय नए शेयर होल्डर को क्या बोल रही है? बेटा इसमें पूरी ओनरशिप है। पूरी ओनरशिप मतलब कितनी? पूरी ओनरशिप का मतलब होता है पूरी फेस वैल्यू। पूरी ओनरशिप का मतलब क्या होता है? पूरी फेस वैल्यू। इस शेयर की फेस वैल्यू कितनी थी? 10। यानी रीइश्यू जिसको भी कर रहे हैं तो उसको ओनरशिप कितने की मिल रही है? 10 की। पहले मैं बोल दूंगा रीइश्यू के अंदर में टू शेयर कैपिटल तो 10 आना ही है, 50% काम खत्म। एज फुल्ली पेड बोला है ना, मतलब पूरी ओनरशिप दे दिया। कंपनी ने जब शेयर फॉरफिट किया था तो कैपिटल कम हुआ, अब कंपनी शेयर वापस इश्यू कर रही है तो कैपिटल बढ़ेगा। कैपिटल का क्रेडिट बैलेंस बढ़ता है तो क्रेडिट करो। कंपनी ने यहां पे पूरी ओनरशिप दे दी, कंपनी ने ओनरशिप दे दी, शेयर इश्यू किया तो कैपिटल बढ़ेगा ना। अरे यस और नो? और कितने में दी? फॉर रुपीज 8। पूरी ओनरशिप कितने में दिया इसको? मात्र 8 रुपीज में, 8 रुपए में। तो ये तो पहले ही समझ में आ गया मुझे, लिखना मत अभी। बैंक अकाउंट डेबिट कितना आएगा? 8। ये बात समझ में आई क्या? तो कंपनी ने शेयर री इशू किया ऐसे जैसे उसमें पूरी ओनरशिप है, सो टू कैपिटल 10। कितने में दिया? 8 में। सो बैंक अकाउंट डेबिट 8। अब तुम बताओ, देखने वाले को ऐसा लग रहा है कि कंपनी ने, हाँ बेटा मैं 10-20 बार बताता हूं, तुम चिंता मत करो, बस अभी ध्यान दो, प्लीज ध्यान देना। यहां पे जो शेयर कंपनी ने फॉरफिट किया, सेम शेयर री इशू किया एज फुल्ली पेड, मतलब उसमें ओनरशिप कितनी है? पूरी 10 रुपए की। और री इशू जिसको भी किया उससे लिया कितना? मात्र ओनली सिर्फ 8 रुपी। तो बैंक अकाउंट डेबिट 8, टू शेयर कैपिटल 10। देखने वाले को ऐसा लगेगा कि यहां पे कंपनी का लॉस हो गया। तुम बताओ, जो शेयर कंपनी ने भूतकाल में, पास्ट में फॉरफिट किया था, कंसंट्रेशन लेवल बढ़ाना है ना, वो सेम शेयर कंपनी ने रीइश्यू किया। जो शेयर कंपनी रीइश्यू कर रही है उस शेयर पे पास्ट में, भूतकाल में कितना पैसा मारा था लोगों का, जब्त किया था? आपने बोला था अभी थोड़ी देर पहले 6। जब ये शेयर जब्त किया था, जब ये शेयर फॉरफिट किया था, तब कितने का फायदा हुआ था? 6 का। सेम शेयर जब रीइश्यू कर रहे हैं, सेम शेयर जब रीइश्यू कर रहे हैं तो नुकसान कितने का हुआ? 10 की ओनरशिप 8 में दी तो कितने का नुकसान हुआ? 2 का।
सेम शेयर पे फॉरफिट करते समय छह का फायदा, सेम शेयर जब रीइश्यू किया तो टेन की ओनरशिप कितने में दिया? एट में। नुकसान कितने का हुआ? दो का। छह का फायदा, दो का नुकसान, बताओ नेट फायदा कितना है? ये चार समझ में आया क्या? मां कसम चार समझ में आए? ये चार बहुत सारे बच्चों को नहीं समझ में आता है, बरोबर है क्या? ये सेम शेयर जब आपने जब्त किया था तब कितने का फायदा हुआ था? छह का। सेम शेयर जो आपने रीइश्यू किया तब नुकसान कितने का हुआ? दो का। ये दो का नुकसान कहां से वसूल किया? उसी छह में से, उसी छह में से रिकवर किया ना। वो छह क्या था बाय द वे? फॉरफीचर। फॉरफीचर से मैं ये टू का लॉस रिकवर कर लूं क्या? जब फायदा हुआ था तब फॉरफीचर को क्या किया था? क्रेडिट। अब इसमें से लॉस रिकवर कर रहे हैं तो फॉरफीचर को क्या करूंगा? कितने का लॉस रिकवर कर लूं क्या? अब बताओ, मेरा छह का फायदा, दो का नुकसान, वो दो का नुकसान उसी छह के फायदे से रिकवर करूं तो नेट फायदा कितना है? वेरी गुड, वो नेट फायदा जाएगा कैपिटल रिजर्व में। वो नेट फायदा कहां जाएगा? कैपिटल रिजर्व में। लिखो क्या यहां पे? कहां पे पड़ा है वो अभी भी चार? फॉरफीचर में पड़ा है ना। फॉरफीचर अकाउंट डेबिट चार टू कैपिटल रिजर्व। सर ये कैपिटल रिजर्व क्या है? जो कैपिटल नेचर के ट्रांजैक्शन रहते हैं ना, कैपिटल नेचर के ट्रांजैक्शन, ये कैपिटल शेयर कैपिटल इशू करना, फॉरफिट करना, ये सब कैपिटल नेचर के ट्रांजैक्शन है। कैपिटल नेचर के ट्रांजैक्शन पे जो फायदा होता है वो कहां जाता है? कैपिटल रिजर्व में, क्योंकि वो कैपिटल प्रॉफिट होता है। रेवेन्यू नेचर के जो ट्रांजैक्शन होते हैं, जैसे माल खरीदना बेचना, वो फायदा रेवेन्यू प्रॉफिट होता है, उसके ऊपर इनकम टैक्स देते हैं। और जो कैपिटल नेचर के ट्रांजैक्शन होते हैं उसके ऊपर जो फायदा होता है वो कौन सा है? Capital profit. खैर कैपिटल प्रॉफिट, कैपिटल रिजर्व जो आखिरी में बोला उसको गोली मारो। ये समझ में आया क्या? गावरान तरीके से बताओ, जब ये शेयर जब्त किया था तब फायदा कितने का हुआ था? छह का। सेम शेयर जब रीइश्यू किया तो नुकसान कितने का हुआ? दो का। तो ये दो का नुकसान इसी शेयर के फायदे से रिकवर करूंगा कि नहीं? देखने वाला क्या बोलेगा? हाँ, किसी ने बोल दिया क्या तूने लॉस में शेयर्स दे दिया, टेन की ओनरशिप एट में दिया। मैंने बोला बेटा लॉस नहीं है, ये सेम शेयर, कौन सा? ये सेम शेयर जो रीइश्यू कर रहा हूं, सेम शेयर जो रीइश्यू कर रहा हूं, इसी शेयर पे पास्ट में मुझे कितने का फायदा हुआ था? सिक्स का। उसी छह के फायदे से मैंने दो का लॉस रिकवर कर लिया, तो बताओ अभी भी नेट फायदा कितने का है? चार का है। कुछ बात समझ में आई? बरोबर क्लियर है? यहां तक किसी बच्चे को अगर कोई डाउट है तो प्लीज एक बार पूछो बेटा। एम केस में ये, इसमें किसी बच्चे को कोई डाउट है? ये क्या है बताओ तो जरा, ये क्या है? ये नेट फायदा, प्रॉफिट ऑन रीइशूड शेयर्स। कौन से शेयर्स? रीइशूड शेयर्स। कहां ट्रांसफर किया? Transfer to capital reserve.
Net profit on reissued shares transfer to capital reserve. पूरे सब्जेक्ट की 40% एंट्रीज तो आपने 10 दिन में खत्म कर दी, पूरे सब्जेक्ट की बोल रहा हूं मैं सर। फिर एंट्रीज के अलावा और क्या है? फॉर्मेट। फॉर्मेट तो आपके बाएं हाथ का काम है, फॉर्मेट में कुछ दमखम नहीं है, एंट्रीज यही है, यही बार बार करेंगे हम लोग। हाँ बेटा वापस बता दो, वापस बता दो, पहले लिखो। कृषि शाह, के और एल में कौन सा डाउट है वो बता बेटा एक बार। एक बच्ची बोल रही है के और एल केस में, के और एल कौन, अबे केस हो गई ना वो, तू डाउट लिख उसके अंदर में कौन सी जगह डाउट है, मैं लास्ट में एक्सप्लेन करता हूँ। नहीं बच्चे माँ बहन की गाली मारेंगे जो सामने बैठे हैं। लिख लिख वो डाउट लिख ले के और एल का तेरा। आज अच्छा है देखो, एक बच्चा ऑनलाइन वाला कम नहीं हुआ, स्टार्ट से लेके एंड तक पूरे। <clears throat> बस इसको आने वाले 3-4 महीने तक कंटिन्यू रखना, ठीक है। डन। फॉरफिटेड शेयर्स कंपनी रीइश्यू कर सकती है क्या? यस, बिल्कुल कर सकती है। और रीइश्यू करते समय उन शेयर्स पे अगर कोई लॉस होता है तो वो लॉस उन्हीं शेयर्स के फॉरफीचर से रिकवर होगा, किसी दूसरे शेयर के फॉरफीचर से नहीं। सेम शेयर, इसलिए मैंने देखो रीइश्यूड वर्ड के ऊपर जोर दिया था। सेम शेयर जो कंपनी रीइश्यू कर रही है उन्हीं शेयर्स पे अगर भूतकाल में, पास्ट में फॉरफीचर अकाउंट में बैलेंस होगा तो वहीं से वो लॉस रिकवर होगा। मैं एक्स शेयर रीइश्यू कर रहा हूं तो वाई के फॉरफीचर से लॉस रिकवर नहीं होगा। समझ में आ रहा है? जो सेम शेयर होने चाहिए, जो शेयर मैंने फॉरफिट किए, देखो ये काम की चीज यहाँ पे कोई ध्यान ही नहीं दे रहा है। जो शेयर मैंने फॉरफिट किए सेम शेयर अगर मैं रीइश्यू कर रहा हूं तो रीइश्यू के समय लॉस इन्हीं शेयर्स के, इन्हीं शेयर्स के फॉरफीचर से रिकवर होगा, कोई दूसरे शेयर्स के नहीं। मान लो कंपनी ने एक 10 शेयर का लॉट फॉरफिट किया, एक 5 शेयर्स का लॉट फॉरफिट किया, 10 शेयर का लॉट फॉरफिट किया और ये 10 शेयर का लॉट जब री इशू कर रहे हैं तो ये जो लॉस हो रहा है री इशू के समय अगर है तो वो लॉस इन 5 शेयर्स के लॉट्स के फॉरफीचर से रिकवर होगा क्या? नो, इन्हीं 10 शेयर्स के लॉट से। कुछ बात समझ में आ रही है? जो शेयर आप री इशू कर रहे हो उन्हीं शेयर के फॉरफीचर से री इशू के समय का लॉस रिकवर होगा। कुछ बात समझ में आई? Loss at the time of reissue of shares will be recovered from the forfeiture account of same shares, दूसरे नहीं। लॉजिकल है ना, बरोबर है।
देखो एक बार वापस बता देता हूं, फिर उसके बाद ब्रेक है, सेम वापस बता रहा हूं, लिखने की जरूरत नहीं है। सुनना बेटा जरा, देखो ध्यान से सुनना, इसे मैं बताता हूं। जैसे यहां पे, यहां तक तो सबको आ गया था, ये फॉरफीचर की एंट्री है। अब फॉरफीचर की एंट्री आपके लिए इजी है, समझ में आई पक्की बात। जो बच्चे लाइव स्ट्रीमिंग देख रहे हैं, जो फेस टू फेस देख रहे हैं, sir here fully paid means here amount won't received. बेटा अमाउंट रिसीव्ड नॉट रिसीव्ड की बात ही नहीं कर रहा हूं। मैंने कैसे री इशू किया, ऐसे जैसे उसमें फुल्ली पेड का मतलब होता है पूरी ओनरशिप, समझ में आ रहा है क्या? फुल्ली पेड का मतलब क्या है, उसमें ओनरशिप पूरी है, बट एफ ओ आर फॉर कितने में दिया, एट में, तो पैसा कितना दिया, एट, बट ओनरशिप कितनी दिया, टेन की, पैसा कितना आया, एट, बट ओनरशिप कितनी दिया, टेन की। तो ये जो शेयर है जो मैंने रीइश्यू किया, टेन की ओनरशिप एट में दिया, तो जो लॉस हो गया वो लॉस इन्हीं शेयर्स के भूतकाल के फॉरफीचर से रिकवर होगा। कुछ बात समझ में आई? ये शेयर जब मैंने पास्ट में फॉरफिट किया था तो मैंने कितना पैसा जब्त किया था, सिक्स। इसी सिक्स में से पहले फॉरफीचर को क्या किया, क्रेडिट। अब लॉस रिकवर करना है तो फॉरफीचर को क्या किया, डेबिट। जब भी मैं कोई शेयर री इशू करता हूं तो उसी शेयर के फॉरफिटेड अमाउंट में से री इशू का लॉस सेट ऑफ होगा, री इशू का लॉस रिकवर होगा, री इशू का लॉस वसूल होगा। यस और नो? और उसके बाद में जब अब शेयर री इशू हो गया, शेयर फॉरफिट किया, शेयर री इशू हो गया, शेयर का जर्नी कंप्लीट हो गया, फॉरफिटेड, देन उसके बाद री इशूड। अब वो शेयर हमारे पास है क्या? नो। तो अब वो शेयर जब हमारे पास है ही नहीं, तो अब उस शेयर से रिलेटेड जो भी नेट फायदा है कैपिटल रिजर्व में डाल दो। जब ये शेयर मैंने फॉरफिट किया था तो कितना पैसा जब्त किया था, सिक्स। सेम शेयर जब री इशू किया तो कितने का लॉस हुआ, दो। वो दो का लॉस उसी छह में से रिकवर किया। अब शेयर चला गया, अब उस शेयर के नाम पे कितने का नेट फायदा बचा है, चार। वो चार का नेट फायदा कहाँ डाल दो? कुछ बात समझ में आई क्या? सर ये चार कैसे आया? अगर ये चार कैसे आया तो इसके लिए वर्किंग नोट लिख लो, how to calculate, how to calculate amount transfer to. कुछ बच्चे सोचेंगे कि ये क्या लिखना पड़ता है छह माइनस दो, बट ये working note part and parcel of your answer. आगे जो बड़े बड़े क्वेश्चन है उसमें कैपिटल रिजर्व का अमाउंट आपको कैलकुलेट करना होगा। देखो कैसे निकालते हैं। A amount forfeited on reissued shares, जो शेयर्स रीइश्यू किए, सारे नहीं, जो शेयर्स मैंने रीइश्यू किए उन शेयर्स पे कितना अमाउंट फॉरफिट किया था। जो शेयर्स मैंने रीइश्यू किए उन शेयर्स पे मैंने कितना अमाउंट फॉरफिट किया था।
एक बच्चे ने बोला सर जो शेयर री इशू कर रहे हैं उसका पैसा इंस्टॉलमेंट में आ सकता है क्या? No, reissue is like auction sale, वहां पे इंस्टॉलमेंट नहीं रहेगी। इंस्टॉलमेंट कब रहती है? इशू में। पहली बार अगर कोई शेयर इशू कर रहे हैं तो वहां पे इंस्टॉलमेंट है, बरोबर है ना। री इशू में इंस्टॉलमेंट नहीं है, पूरा पैसा भग से एक साथ आ जाएगा। हाँ, amount forfeited on reissued shares, जो शेयर आप री इशू कर रहे हो उन शेयर्स पे अमाउंट कितना फॉरफिट किया था? 6 minus loss at the time of reissue. Reissue के समय लॉस अगर है तो लिख लो, कितने का लॉस है? 10 की ओनरशिप 8 में दिया, खेल खत्म, is equal to amount transfer to capital reserve. Capital reserve की अमाउंट कैलकुलेट करने के 1756 तरीके हैं, बट आपने यही फॉलो करना है लास्ट तक, ये हर केस में अप्लीकेबल है। डन। यहाँ पे गलती होने के चांसेस बहुत कम है अगर आपने एज इट इज फॉलो किया ए बी सी। और सर कैपिटल रिजर्व, बेटा ई फॉर बट वाली केसेस अभी दिखते हैं। अभी जैसे एक बच्चे ने बोला सर अगर कैपिटल रिजर्व में कुछ नहीं बचा तो, कुछ नहीं बचा तो कुछ नहीं, नहीं आएगी एंट्री उसकी। समझ में आया क्या? सेम शेयर सेम प्राइस पे बिका तो no profit no loss, capital reserve में कुछ नहीं आएगा। ज्यादा पे बिका तो फिर तो भी कैपिटल रिजर्व में, ज्यादा पे बिका तो प्रीमियम है, फिर यहाँ पे लॉस है ही नहीं, तो फिर यहाँ पे आएगा जीरो, छह माइनस जीरो छह आ जाएगा। लेंगे ना वो सारी केसेस अभी ब्रेक के बाद है। कैपिटल रिजर्व की सारी केसेस, शेयर ज्यादा में री इशू किया तो क्या, शेयर बराबरी में री इशू किया तो क्या, शेयर कम में री इशू किया तो क्या, सारी की सारी केसेस आने वाली। और उसके बाद आज हम लोग एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ब्रेक के बाद, जिसमें issue, forfeiture, reissue, transfer to capital reserve, सारी केसेस आएगी, 16 एंट्रीज रहेगी एक ही क्वेश्चन में, फॉर 16 मार्क्स, फॉर 16 मार्क्स, 16-20 नंबर का एक ही क्वेश्चन रहेगा फुल फ्लेज वाला। Thank you so much guys, love you all, take care, bye. अभी ब्रेक है 15 मिनट पूरा, 20 मिनट, 20 मिनट बस। अरे रोज रोज चिराग ऑफ नहीं देगा, आज मौका मिला है, लूट लो।